The Revelation of Jesus Christ, this message by brother William Marion Brennan was delivered on Sunday morning December 4, 1960 at the Brennan Tabernacle in Jeffersonville, Indiana, USA. इश्यू मसी का प्रकाशन, ये संदेश हमारे प्यारे भाई William Marion Brennan के द्वारा, रविवार सुभर 4 दिसंबर 1960 को Brennan Tabernacle, Jefferson Millay, Indiana, सियुक्त, राज अमेरिका में प्रजार किया गया. बहुत बहुत धन्यवाद भाई नैविल, आप बैठ सकते हैं. मैं से विश्वास करता हूँ, कि ये एक बार कहा गया था, कि मैं आनंदित हुआ, जब उन्होंने मुझसे कहा, आओ, हम प्रबु के घर में चलें. अब हमें खेद है कि हमारे पास जगए नहीं है, या बैठने का कमरा नहीं है, उन सब के लिए जो उपस्तित हैं, और शायद आने वाले सब्ता में इस्तान बढ़ाएंगे, आने वाले लोगों के लिए जो सभाव को सुनने आज़ें. आथे हैं. लेकिन इस विशेश समय का इसका जो कारण था कि हम मेरे हिर्दे में पविटर आत्म ने दिरन विश्वास की ये चेतावनी दी थी कि इस दिन में कलीसिया के पास ये संदेश होना चाहिए क्योंकि मैं सोचता हूँ कि ये बाइबल का सबसे अधिक समझने वाला संदेश है क्योंकि इस समय पर ये मसी को उसकी कलीसिया में प्रकट करता है तब किसी के पास विश्वास नहीं हो सकता है या नहीं जानता हो कि वे क्या कर रहे हैं या वे कहां जा रहे हैं जब तक कि उनके पास कुछ नहों कुछ तो ऐसा ताकि अपने विचारों को आधार बनाए और विश्वास पर हो इसलिए यदि वचन इन अंतिम दिनों में और समय की परिस्तिती में मसी को हम पर प्रगड कर चुका है यह हमारे लिए अच्छा होगा कि इसे ढूंडे और जाने कि हम कहां पर है अब हमें खेद हैं कि हमारी कलिसिया ज्यादा बड़ी नहीं है किसी दिन हम ऐसा होने की आशा करते हैं और इन पिछले चार दिन में विशे शुरूप से प्रकाशित वाक्य के किताब के एटियासिक भाग पर इसे अध्यन कर रहा हूं मैं उन चीजों से होकर गया हूं जो मैंने कभी नहीं सोचा था कि वास्तों में कभी ऐसा हुआ था और ये यहां तक मेरे लिए एक ऐसास को लाया इस साथ कलीसिया युक के बाद मैं इस पर से होते हुए आया हूं मैं एक और ऐसी ही शिंखला को लेना चाहता हूं सक्ची कलीसिया और जूटी कलीसिया एक साथ और बस इतियास और वचन के जरीय से ले लूँगा जैसे एक बार मैंने प्रयास किया था एक उबदिश पर लेने के लिए सची दाखलता और जूटी दाखलता जो बाइबल में पाई जाती है हैं अच्क होगा जाएबल में प्रयास करेंगे और हम कुछ कुरसी और जादा लेने की कोशिश करेंगे यहां पीछे कमरे को भरने की कोशिश करेंगे और बहार और कुछ यहां-वहां ताकि हम सभाओ के दौरान कुछ और लोगों को बैठा सकते हैं अब इस पर मैं आप में से हर एक से पूछना चाहूंगा जो इन बातों के बारे में वास्तों में दिल्चस्पी रखते हैं जो हर समय आते हैं कि हम इसे समझाने जा रहे हैं और मैं उत्तरजायत्व नहीं होंगा या मैंने अपने आप में नहीं सोचा उत्तरजायत्व नहीं हूँ इस महान प्रकाशित वाक्य की किताब साथ कलिस्या यूग लेकिन मैं पूरी तरह से परमिश्वर पर निर्भर हूँ क्योंकि जैसे ये मुझे प्रकट करता है वैसे ही मैं ऐसे लेने के लिए आता हूँ सभाविक इतिहास जो की सबसे प्रमुक इतिहास कारों में से मैंने लिया जिसके बारे में मैं जानता हूँ मैं ठीक अभी अपने अज्जन के कमरे में बैठा हुआ था लगबग पांच या छेवे आख्याओं की किताबों को देखा हसलाप के टू बेबिलोन फॉक्स बुक आफ दे माटियर्स और अन्य महान किताबों को जैसे मैंने नीसिन परिशेद उस पर लगबग चार किताबे हर एक किताब में लगबग चार सो परने है और वहां नीसिन परिशेद और सारे इतियास हैं जिसे हम देख सकते हैं क्योंकि इसके पीछे चुम्बकिये टेप से हम साथ कलीसिया काल पर एक व्याख्या को लिखने जा रहे हैं जिससे कि हम सारे संसार में भेज सकते हैं क्योंकि हम अंतिम दिनों में हैं हम अंत के समय पर हैं यह मेरे हिर्दे पर कभी भी इतना ज़्यादा स्पष्ट नहीं हुआ जब तक अंतिम चुनाव नहीं हो गए और उसके बाद मैंने देखा कि हम कहां पर थे तब पवित्रा आत्मा मुझ पर प्रगट करने लगा कि लोगों को सचेत करूँ और इस बात को रखूँ और मैं इस तरह परियाप्त रूप से एक कलिस्या में यह नहीं कर सकता हूँ और तब यदि मैंने बैठ कर और बस किताब को लिखा मैं महसूस करता हूँ कि यदि मैं पुल्पिट पर गया और मसीयों के बीच में पवित्रा आत्मा की पिरिणना मुझ पर आ गई मेरी साहता करने के लिए तब मुझे इसके बाद किताब लिखने के लिए काफी बाते मिलेगी मेरे इन बातों को टेप में से लेने के बाद क्योंकि वहाँ टेप पर हमें इसकी प्रिणना मिलती है वे किताबे अवश्य ही एक तरह से थोड़ा सा स्पष्ट करेंगी क्योंकि यहाँ पर हम उसमें बातों को टालते हैं जो हम टेप में नहीं डाल सकते हैं और फिर हम और हम अपनी आप से दोराने में बोज समय ले लेते हैं यहां मैं ऐसा करता हूँ और फिर किताब में यह सब इस्पष्ट हो जाएगा लेकिन हम यह सब लेने का प्रयास करेंगे जित्ता हम कर सकते हैं टेपों पर अब हर एक रात को साहित्य और इत्यादी की वे टेप भाईयों के पास होंगी ठीक वहां इमारत की बाहर अब मैं हो सकता है हर रात को यहां नहीं हो सकता हूँ जैसे परमिश्र की महिमा के लिए हमने अपने आप पर लेने का प्रयास किया है ताकि साथ रातों में साथ कलीसिया के संदेश या साथ कलीसिया युक को लेकर आएं हर रात को एक एक युक को लेते हुए जैसे समार रात को एपिसुस्, मंगलवार की रात को समुर्णा, बुदवार की रात, परिगमून, गुरुवार की रात, थुआ की रा, शिक्रवार की राद सर्दिस और शनिवार की राद फिल जिल पिया और रविवार सुभे और रविवार की राद लोट्किया कलीसिया युग जिसमें हम रह रहे हैं मूल कलीसिया के इतिहासिक बातों को बताते हुए और लेखों को और इतिहासकार उस युग के दूत और संदेश और कलीसिया की दौड जैसा की इसमें से होते हुए इस समय तक आए हैं और यह देखना अद्बुत है कि उस बचन की हर एक भविश्यमानी इतिहास के साथ दिनल रूप से पूरा करती है बस ठीक ठीक इसके विचारधारा तक इसने मुझे यहां तक कल बहुती चकित कर दिया यहां तक मैं पढ़ता ही रहा जब तक मुझे मैसूस नहीं होने लगा कि मेरी आंखें सूझ गई है और मैं बाहर आ गया और मैंने पत्नी से कहा मैंने कभी इस तरह से सपने में भी नहीं सोचा था समझे यह कितना महान था और अब कभी कभी मैं हो सकता है इस सब को एक ही रात में नहीं ले सकूँ कलीसिया को, कलीसिया के लिए संदेश को और यदि मैं इसे एक ही रात में नहीं ले सकता हूँ तो अगली सुबह दस बजे ले लूँगा हर रात को गोशना की जाएगी जो बाकी लोग आकर और सुनना चाहते हैं क्योंकि हम कोशिश करेंगे कि इसे टेप करें मैं सुबह दस बजे से लेकर दोपर तक दिन में ताकी इसे लाने की कोशिश करूँ बाकी की संदेश को क्योंकि वे इसे टेप पर सुन सकते हैं ना ही हमने घोशना की है कि कोई भी चंगाई की सबा नहीं होगी क्योंकि हम बाइबल के भवशुकता के शब्दों की नीचे बने रहने का प्रयाज कर रहे हैं तब हमारे पास अभी हाली में एक चंगाई की सबा होई थी इसके बाद जब यह सबाएं समात हो जाती हैं तब हमारे पास फिर से उसी स्तान पर एक चंगाई की सबा होगी लेकिन अब मैं इसे वास्तों में स्पष्ट करना चाहता हूँ इसलिए कि अब हर कोई वहाँ पर इसे याद कर रख सकता है यह हो सकता है काटेगा और अलग करेगा और हम सभी को एक बड़ी हिलावट को देगा लेकिन मैं वचन परचार करने के अलावा किसी भी बात के लिए उत्तरदा ही नहीं हूँ यह ऐसा ही है बस सीधे वचन को पकड़े रहूँगा और बहुत सी बार हो सकता है इस कलीसिया के युगों में हो सकता है किसी संप्रदाय पर दोश को लगाए और यदि यह ऐसा करता है तो इसका अर्थ कठोरता से नहीं है यह तो किवल यह बताना है कि वचन ऐसा कहता है और मेरे पास इसका जो प्रकाशन है और यदि आप सोचते हैं कि मैं इसमें गलत हूँ तो इसे मेरे प्रती कुछ विरोध में मत रखना कि वचन मेरे प्रातना करें कि परमिश्र मुझे दिखाए कि क्या सही है क्योंकि मैं अवश ही सही होना चाहता हूँ और फिर एक और बात यह मैसूस करते हुए कि मेरे पास जो जिम्मेदारी है इस तरह की एक सभाव में लोगों को इसकी शिक्षा देते हुए कि पवित्र आत्मा मुझे उन शब्दों के लिए जिम्मेदार ठहराएगा जो मैं इस पुल्पिट में से कहता हूँ इसलिए आप देखते हैं कि हम इस पर कितना बिरंता पूरवक पहुच रहे हैं अब हमारे मुझे यह कहीं तो और मिल गया होता था लेकिन यह शिश्शा होने की वज़े से तो हमारे बाहर सभाव में जो सुसमाचार प्रचार करने वाले हैं हम इसे हरें के पास एक विचार होता है या परक होती है या जैसे जैसे युगों में से होते वे किया गया है और हमारे पास अपनी अपनी कलिस्याएं हैं और हमारे कलिस्याओं ने हमें जो भी सिखाया है और हम क्या विश्वास करते हैं हम मुझे किसी और के कलिस्याओं में जाना पसंद नहीं है या उस तरह के लोगों के बीच में और ऐसा कुछ कहें जो लोगों को सिखाया गया हो जो इसके विपरीध होता है क्योंकि कुछ भी हो मैंने इस प्रेश्ट रूप से प्रयास किया है अपने कथन को दिया है यदि कोई मनेश कैथोलिक है और वह कैथोलिक कलिस्याओं के उधार पर निर्भर है तो वह खतम हो जाता है यदि वह बेप्टिस्ट है बेप्टिस्ट कलिस्याओं पर निर्भर है तो वह खतम हो जाता है या एक पेंटिकोस्टल एक पेंटिकोस्टल कलिस्याओं पर निर्भर करता है कि उसे बचाए वह खतम हो जाता है लेकिन कोई भी कलिस्या लेकिन यदिव व्यक्ती दुनता पूर्वक उस कलवरी पर मसी के समाप्त के हुए कारियों में विश्वास पर विश्राम कर रहा है तो वह बच जाता है मैं परवानी करता हूँ कि वो कौन सी कलीशिया से समंद रखता है क्योंकि विश्वास के द्वारा तुम बचाए गए हो और यह अनुगर से है अब कभी-कभी ऐसा करने में फिर मैं सोचूंगा यहां मेरी अपनी छोटी से इमारत में जिससे अपने बहुत वर्ष पहले आरम किया था तब कुछ पुराने ठोस पत्तरों के ब्लॉक और चीजों से बनाया था और यह एक प्रकार से हमारे लिए एक पवित्रे स्थान है हम यह ना पसंद करते हैं इसे बदलते हुए देखने से ना पसंद करते हैं क्योंकि यह वो इस्तान है जहां परमिशर पहले हम से मिलना आरम किया जब यहां तक इसमें कोई हमारे पास मंजिला भी नहीं थी लेकिन इसमें एक इस्तान होना है क्योंकि अब ये पुराना भी हो रहा है और हम यहाँ इस एक कलीशा के साथ इस ब्लॉक को भरने के लिए यहाँ एक इमारत के निर्मान की योजना में हैं अब उस वक तक मैं मैं मैसूस करता हूँ कि जब मैं प्रचार के कारे शेत्र पर वापस आता हूँ जहां पर मैं भाईयों को ठेस नहीं पहुचाऊंगा और यहाँ संदेश और इद्यादी के द्वारा ठेस नहीं पहुचाऊंगा तब यह मुझे अधिकार देता है कि मैं खुद की राय को व्यक्त करूँ यहाँ पुल्पिट से और यहाँ आप कहते हैं मुझे इस बात से थोड़ा अलग सिखाया गया है मैं और तब इसमें हम तब किसी को भी आमत्रित करना चाते हैं जो भी आना चाते हैं समझे यहाँ कोई भी इसे प्रावजित नहीं कर रहा है या जो कुछ भी है यहाँ पर यह भवन है और जो भी आना चाता है उसका बस आने के लिए स्वागत है बस सीधा आ जाओ इसलिए मैं आपको अमत्रित करता हूँ कि वे अपनी बाइबल को लेकर आएं हर एक सभा में और एक करम और कागज को लाएं और अब सारी टिपणियों और इत्याजी के साथ मैं सारी किताब नहीं ला सकता था इसलिए मैंने कुछ लिख कर रखा है यहां कागज पर लिख दिया है इतिहास और टिपरीओं से हर बार कुछ छोड़ी चोड़ी बातों को लिख देता हूँ और इतियादे जिससे की मैं यहां लिखी वी बातों में से तब पढ़ सकता हूँ बजाए किताब को लेकर और पन्नों को आगे पीछे पल्टाने के हाला कि जब ये बचन की बात आती है तो हम बाइबल का उप्योग करेंगे और टिप्रियों में मैं समझाऊंगा या इतियास में से इतियासकार कौन था जिसने से कहा और इतियादी उसके बाद अवश्य ही आने वाले किताब की विर्टानत में क्योंकि उसके बाद हम इसे सही प्रकार से टाइप कर सकते हैं और सब कुछ सही रिटी से कर सकते हैं अब हम वह सब कुछ करेंगे जिससे हम जल्दी से आरम कर सकते हैं और जिती जल्दी संभव हो सके पूरा करेंगे यह आठ दिन की सभाई होंगी रविवार से लेकर रविवार तक आज सुभे मैं प्रकाशित वाक्य की किताब से प्रकाशित वाक्य का पहला ध्या आरम कर रहा हूँ और प्रकाशित वाक्य तीन भागों में निर्धारित किया गया है और जो पहले के तीन अध्याए हैं उसमें से हम इन आठ दिनों में बताते रहेंगे जबकि एक कलीसिया काल के लिए हमें एक मीना लग सकता है लेकिन हमें किवल उपर उपर की मुख्य बातों को लेना होगा जब हम इसे बताते हैं फिर जब आपको किताब मिलेगी तो इसे विस्तार में लिखा जाएगा अब प्रकाशित वाकिय पहले तीन अध्याए जो कलीसिया के साथ विवार करता है उसके बाद कलीसिया गायब हो जाती है हम उसके बाद इसे अंत समय तक नहीं देखते हैं प्रकाशित वाकिय एक से लेकर तीन तक जो कलीसिया के लिए है प्रकाशित वाकिय चार से उननीस इसराइल के लिए है जो एक राश्ट्र है और उननीस से बाविस जो दोनों के लिए एक साथ है और अंत में विपत्तियां और चेतावनियां और इतियादी तीन भागों में निर्दारित है देखा और हम पहले तीन अध्याओं को ले रहे हैं जो कलीसिया से संबंदित है और जिस कलीसिया योग में हम रह रहे हैं अब पहले यह एक प्रकार से रुखा रुखा लग सकता है क्योंकि अमें पीछे जाकर और एक बुनियात को बनाना है मैंने प्रात्ना की है और इसका जहन किया है और वह सब कुछ किया है जो मैं कर सकता था पवित्र आत्मा के अनुभुती को पाने का प्रयास करने के लिए कि कौन से तरीके से इसे रखा जाए जिससे लोग इसे देख सके और जिससे कि आप हो सकता है इसे देखने में यह पश्ट हो जाए और आपका मसी के नजदीक आने का कारण बने क्योंकि हम अंत्त समय पर है और यह एक ऐसी अद्बुत बात है जैसा कि मैं इतिहास का अधियन कर रहा था यह जानने के लिए कि उस कलीसिया का आरम कैसे हुआ और यह कैसे दूर हो गई और किस बात ने जगली थी और यह देखने के लिए कि परमिश्वर का छोटा सा बीज उन हरे युगों में से होते हुए आगे बड़ा लगबग पूरी तरह से बाहर आ गया उस एक इस्तान से अब कल रात हम आरम करेंगे और एक यहां चार्ट है चार्ट नहीं मेरा मतलब एक ब्लैक बोर्ड है जिसे मैं आपको एक तरह से ब्लैक बोर्ड से सिखाना चाहता हूँ मैं सोचता हूँ कि रविवार स्कुल के शिख्षक उसमें से एक के पास एक ब्लैक बोर्ड होता है मैं से पीछे देख रहा हूँ मैं देखरे करने वाले को लेकर इसे यहां सामने उपर लगा दूँगा जिससे मैं उस ब्लैक बोर्ड से सिखा सकता हूँ और इस पर लिख दूँगा जिससे आप निश्चित हो जाएं और आप इसे अपने कागज़ पर बना सकते हैं और इतियादी और इसे नजदिक से समझ सकते हैं जब हम इसे ला सकते हैं लेकिन मैं आरम करने से पहले केवल यह कहना चाहता हूँ कलिसिया के यगों के आरम को देखें और यह देखें कि कैसे प्रिनितों, सिध्धान्तों और उन बातों को जिसे उन्होंने सिखाया और बाइबल के सिध्धान्त और फिर उस कलिसिया को देखें जो प्रिनितों का दूसरा दोर था यह किस तरह से धुनला होना आरम होने लगता है जो वास्तविक सची शिक्षा थी तीसरा दोर बहुत दूर होता चला गया चौते दोर पर यह एक ठंडे गुनगुने में दुनला हो गया था उस कलिसिया ने एक गुनगुने कलिसिया को लेकर आया और फिर एक आत्मा से भरी कलिसिया जिसे मैं इसे इश्वरी सम्मान के साथ कहता हूँ हर एक मनिश्य के धरम के लिए आरम से लेकर इस समय तक वास्तविक सच्चे कलिसिया या पेंटिकोसल कलिसिया रही है यह सच बात है परमिशन ने इस कलिसिया को बचा कर रखा है मैं एक्सर सोचता हूँ जब एश्वने टिपनी की कहा डर मत छोटे जुन यह तेरे पिटा को भाया है कि तुझे राज्य को दे मैं एक्सर सोचता था कि इसका क्या मतलब है लेकिन मैं इसे अब समझता हूँ पिछले हपते हमारी शेवरेपोर्ट लुईजियाना में सभा हुई जो मेरे जीवन की अब तक की सबसे बड़ी आत्मिक सभा थी जिसमें मैं गया हूँ शेवरेपोर्ट मैं मेरे पास दो दिन की छुटी थी और मैं केंटेगी में भाई वुट के साथ वहां गया जो कलीसिया के डीकन में से एक हैं या मेरा मतलब खजांची हैं हम शिकार करने के लिए गये हम जंगल में चले गए मैंने पहले गिलरी पर गोली चलाई और मैंने कहा मैं बस इंतजार करूंगा क्योंकि कोई तो कुछ कुछ कुटों को लेकर आ रहा था और मैंने कहा मैं तब तक इंतजार करूंगा जब तक गिलरी छेज से बाहर नहीं आ जाती वे पेडों में भागती रहती हैं छेज में चली आती हैं और वे छिपी रहती हैं अब मैंने कहा जब वे बाहर आती हैं मैं यहां बैट कर और इंतजार करूंगा क्योंकि यह वास्तव में ठंडा और रूखा मौसम था और कान जल रहे थे और आप घाटी से होकर आने वाली तेज हवाओ को तो जानते हैं मैंने कहा मैं तक तक इंतजार करूंगा जब तक गिलहरी बाहर नहीं आ जाती और ज्यादा समय तक मैं वहां नहीं बैठा था कि तभी पवित्रा आत्मने कहा उठ और उस इस्तान पर जा जिसे तुम शिकारियों की घाटी कहते हो वहां मैं तुम से बात करूंगा और मैं इस इस्तान पर चला गया जिसे मैंने शिकारियों के घाटी नाम रखा था क्योंकि इसका कारण ये है कि मैं उन घाटियों का नाम मैंने खुद रखा था क्योंकि इसे मैं जान पाता था कि मैं कहां पर था एक पेड़ पर 16 गिलरी यो को बैठा हुआ देखा एक दायरे से गोली को चलाया और वहां से चला गया और यही वो शिकार होता जिसे किया जाता तो मैं इसे शिकारियों की गाटी कहता हुँ और उसने मुझसे कहा, जिस इस्तान को तुम शिकारियों की घाटी कहते हो, ऐसा नहीं है कि उसने इसका नाम रखा, लेकिन मैंने इसका नाम रखा. तब मैं उस घाटी की और बढ़ गया, और एक सफेद बतुल के पेड़ के नीचे बैड़ गया, और लगबग आदे घंटे तक इंतिजार किया, और कुछ भी नहीं हुआ, मैं जमीन पर लेड़ गया, खुद को ओंदे मूँ जमीन पर टिका दिया, अपने हाथों को फैला दिया, तब उसने मुझ से बात की. और जब उसने बात की, तो वे वचन जो उसने मुझ पर प्रगट किये, यही वचन जिस पर हम आज सुबह आ रहे हैं, मैंने इसे अपने जीवन में पहले कभी नहीं देखा था. और फिर जब मैं शिवडेपोर्ट लुजियाना में गया, तो एक महिला, जो की एक दान पाई हुई महिला है, उसका नाम शिरीमती शिरेडर है. कई वर्ष पहले, जब प्रभु के दूत ने मुझसे पहली बार यहां नदी पर मुलाकात की थी, और उस उजाले में दिखाई दिया, और वे शब्द जो उसने वहां कहे, ग्यारा वर्षो के बाद, जब वे एक सभा में चल कर गया, तो यह छोटी से मुझा ओड़ कर अन्य भाशा में बोलने लगी, और इसका अनुवात किया गया था, यह शब्द दर शब्द वही था, जिसे दूत ने कहा था. और यह वही छोटी मुझा है, जब मैं भवन में चल कर गया, यह शिवरेपोर्ट में इस्थान था, जिसमें हम थे, लाइफ टैबनेकल, पवित्रा आत्मा उस मुझा पर आ गया, और शब्द दर शब्द वैसा ही कहा, जो दूत ने वहां पहाड पर कहा था. तब आत्मा ने आगे आकर और अनुवात को किया, प्रकाशन के द्वारा आने वाली बातों को बताते हुए, भविश्वने के द्वारा वही बातें जो की अगली रात की सभा में जो हुने जा रहा है, और एक बार भी यह असफ़न नहीं हुआ था. इससे पहले सभा में एक छोटी सी महीला खड़ी हो गई, एक बेप्टिस महीला वहाँ आ गई, जो यह नहीं जानती थी कि वह क्या कर सकती है. और वह सभा के बीच में खड़ी हो गई थी, और पवितरा आत्मा उस पर उतराया, और उसने अन्य भाषा के साथ बोलना अरम कर दिया, जो शेवरेपोर्ट के पहले बेप्टिस कलीसिया की एक बेप्टिस महीला थी. और फिर वह नहीं जानती थी कि उसने क्या किया है, और फिर इससे पहले कि वह कुछ भी कह सके, पवितरा आत्मा उन्य अनुवात को दिया, कहा योवा यो कहता है, तीन महीने के अंदर मूसा, एलिया और मसी की आत्मा वहा होगी, इस भवन में सेवकाई कर रही होगी, वहाँ यह पूरी रिती से ऐसे ही हुआ. मेरिडियन, मिसिसिपी के एक बैप्टिस व्यक्ती ने अपने फिरिज पर हाथ को डाला, फिरिज में से कुछ निकालने के लिए और परमिश्र की आत्मा उस पर आ गई, और वह अन्य जबान में बोलने लगा, नहीं जानते हुए वह क्या कर रहा था. और इससे पहले की वह, समझ सके की वह क्या कर रहा था, पवित्र आत्मा ने वापस बात की और कहा, शिवडेपोर्ट, लुईजियना जाओ, मेरा दास तुम्हें बताएगा की क्या करना है. और वह वहाँ पर आया, उसने कहा, मैं से समझ नी पा रहा हूं, ऐसा पहले कभी नहीं हुआ, ओ प्रभू, हम प्रभू के आगमन से ठीक पहले के दिनों में रह रहे हैं. यह छोटी कलिसिया हमेशा ही कम संख्या में रही है, पेंटी कोस्टल, मेरा मतलब संसागत पेंटी कोस्टल लोगों से नहीं है, मेरा ऐसा आर्च नहीं है, लेकिन वे जो पेंटी कोस्टल अनुभावारे लोग हैं. पेंटी कोस्टल कोई संगठन नहीं है, पेंटी कोस्ट एक ऐसा अनुभाव है, जो उन्हें मिलता है, जो भी इसकी इच्छा रखता है. कैतोलिक, यहोदी, प्रॉसलेटी, मैथोडिस, बैप्टिस, जो कोई भी चाहे, वो आए. यह एक अनुभाव है, जो व्यक्तिगत के लिए है. परमिशर एक संप्रदाय के साथ व्यवार नहीं करता है, नहीं वह अन्य जातियों के साथ, एक जाती की नाई, या लोगों के साथ, वह तो व्यक्तिगत के साथ व्यवार करता है, जो भी चाहे. वो सफेद, काला, पीला, बूरा होने दो, मैथोडिस, बैप्टिस, प्रोटेस्टेंट, कैतोलिक, जो कोई भी हो, वो आए. जो कोई भी हो, मुझे खुशी है कि उसने इसे इस तरह से बनाया. मैं, जैसा कि एक व्यक्ति ने एक बार कहा, मैं बल्कि उसे यह कहते वे सुनना पसंद करूंगा, कि वो मेरा नाम पोकारने के बजाए विल्यम ब्रनम आ जाए, क्योंकि वहाँ एक से अधिक विल्यम ब्रनम हो सकते हैं, लेकिन जब उसने कहा, कोई भी आ जाए, मैं जानता हूँ, कि वो मेरे लिए है. तो इसी तरह हम सभी मैसुस कर सकते हैं, जो कोई भी चाहे, वो आए. अब मुझे पता है कि वहाँ बहुत से लोग होटल और मोटल में रुके हुए हैं, जो संसार भर से आते हैं, देखा, यहाँ आईरलेंड और विविनिस्तानों से लोग आई हुए हैं, जो भेट करने के लिए रुके हुए हैं, लेकिन मैं इनसे ठीक अभी नहीं मिल सकता हूँ, मैं अपना समय इसके लिए लेना चाहता हूँ, आप समझते हैं. जब मैं इन ब्रह्मन से वापिस आया, मैं आम तोर पर वापस आकर किसी को सेवकाई करने के लिए देटा हूँ, क्योंकि वे भेट करने के समय को तै करके रखते हैं, लेकिन ठीक अभी हमें इस कारण से उन्हें छोड़ना होगा. अब इस किताब को आरम करने से पहले बस एक बात कहूंगा, आरम में एक पेंटीकोस्तल कलिसिया थी, वो पेंटीकोस्तल कलिसिया आत्मा की सामर्त में आगे बढ़ी और उसने एक प्रिनितो की किताब को लिखा, दूसरे दोर में यह दुर्बल होने लगी, कलिसिया यह आपचारिक होने लगी थी, दूसरी कलिसिया का योग यह वास्तों में आपचारिक था, लेकिन वो पेंटीकोस्तल का छोटा सा बीज आत्मी ग्रूप से आगे बढ़ता रहा. उसके बाद यह लगबग 1400 और ऐसी ही कुछ वर्ष एक अंदकार के योग के इस्तान में चला गया, एक अंधेरे सतावट के इस्तान में. वो छोटा सा पेंटीकोस्तल योग उसमें से होकर जीवित रहा या कैसे बचा रहा, मुस्सी मत पूछना या परमिशर का हाथ था, केवल यही एक चीज है जो से कर सकती थी. क्योंकि उन्होंने उन्हें खंबो पर खूटे से बांद दिया और वे पूरुशों को लेते और उन्हें एक खूटे पर उल्टा करके और लकडे की कील को लेकर और उनके पैरों में गार देते और जानवर कुटे उन्हें पीचे से आकर खाने लगते इससे पहले की वे मरे उन्हें से उनकी आतों को नोच लेते. मेलाओं को लेते, उनके स्थनों को काट दिया जाता, इस तरह से उनके दाइने स्थन का चिथड़ा उड़ा हुआ होता, और वे खड़े रहते और बस उनका लहू बैता रहता, जब तक की उनका जीवन उनमें से बाहर ने निकल जाता. गर्वती माताओं से बच्चों को ले लेते और उन्हें कुत्तों और सूरों को खिला देते, जब वे उनकी ओर देखती रहती थी, मसियत को मानने वाले. लेकिन बाइबल ने कहा और इशु ने कहा ये बात पूरी होगी कि वे तुम्हें माल डालेंगे, ये सोच कर कि वे परमिशर की सेवा कर रहे हैं. देखा? और अब वो बात एक और आगे के युग तक बढ़ती जाती है, तब अन्त में ये सामने आता है, फिर हम ध्यान देते हैं, जैसे जैसे कलिसिया सुधारक से हटने लगी, वे बाते उस समय से लेकर बाहर निकलती गई, और बाहर निकलती गई, और वे आत्मा से दूर होते गए, सीधे आगे की ओर जब तक इस अन्तिय युग में नहीं आ गए, जब यह खुद को संगटित कर देते हैं, और पशु क के निमित एक छाप को बनाते हैं, लेकिन वो थोड़ा सा आत्मा लोगों के हिर्दों में रहेगा, जब तक इशु नहीं आ जाता, इसे होना है, इसे मन में बनाए रखें, हम इसे नक्षब पर बनाएंगे, इतिहास और हर एक चीज़ को लेंगे और आपको दिखाएंगे कि यह ठीक उसी तरह से है, आप खुदी इतिहास को लेकर और इसे पढ़ें, देखें कि बाइबल क्या कहती है, और फिर इतिहास ने क्या कहा, देखें कि यह किस तरह से बिल्कुल ठीक वैसे ही मिलता है, ओ, हो सकता है, हम इन सब बातों को बस एक लंबे कथन के रूप में नहीं लें, लेकिन हो सकता है, हम पूरे दृणता के साथ, पूरे दृणता से पवित्र आत्म की चेतावनी को लें, और दिन और रात प्रात्ना करें, कोई भी बात आपको प्रात्ना करने से रोकने न पाए, हम अंदर जाएंगे, यह उन मापूरुशों के जीवन को खोद निकालेंगे, कैसे उन्होंने बलिदान दिया था, आप देखेंगे, कि आपने इतना अधिक कुछ नहीं किया है, मुझे कभी-कभी खुट पर शरम आने लगती है, कि किस तरह से हमारे पास सब कुछ इतना आसानी से मिल गया है, और उनके पास सब कुछ कितना कठिन है, वे इधर उधर मारे मारे फिरे, पालोस ने इवरानियों 11 में कहा, क्लेश में और दुख भुगते हुए भेडो और बकरियों की खाले ओडे हुए, हमारी गवाई उनके सामने क्या होगी, उस गवाई से उपर किस तरह से होगी, और हमारे पास सब कुछ इतना अच्छा है, अब बस समान देते हुए, किताब को खोलने से पहले, मैं सभी के लिए चाहता हूँ, जो कोई भी हो, बस प्रातना के लिए, एक पल के लिए खड़ा हो सकता है, अब आप अपने हिर्दे की सचे के साथ परमिशर से प्रातना के कुछ शब्द की सांस कुलें, प्रभू परमिशर आकाश और पिर्थी के सिर्ष्टी करता, अनन्जीवन के लेखक और सभी अच्छे और सिद्ध दानों को देने वाले, प्रभू हम आप से सबसे पहले मांगते हैं, हमें शमा कर हमारी सारी लापरवाई के लिए और हमारे पापों के लिए, और हमने जो आपके विरोध में और एक दूसरे के और हमारे साथियों के प्रती जो अपरात किया है, होने पाए इस छोटी से समय पर हमारा एक साथ इखटा होना नहीं केवल हमारे अपने प्राणों की उन्नति के लिए हो, बलकि होने पाए यह हमें इस तरह से स्पष्ट करें और हमें प्रिनित करें इतना तक कि हम जाकर दूसरों को बताने लगें, होने पाए यह फिर से समणपन का समय हो, मसी के संपुन दे को एक जूट करें और रैप्चर के लिए तयार करें, पिटा परमिशर ना ही मेरी अपनी भावनाओं से हो, यह जानते हुए कि आपका दास और अन्य सारे दास इस महानकार्य को पूरा करने के लिए योग्य नहीं है, मैसूस करते हुए कैसे वे महान पूरुश जो होकर गए, उन्होंने अपने हिर्देओं पर इस बात को लिया, इसे प्रकट करने का प्रियास कर रे थे, या उस महान प्रकाशन पर टिप्री करने का प्रयास कर रे थे, तब हमें एःसास देता है कि हम उनसे कहीं अधिक अयोग्य हैं, लेकिन आप हमारे लिए योग्यता हैं, और मैं प्रहातना करता हूँ सुरगी पिता कि आप इस समय के दौरान कुछ तो विशेश करेंगे कि पवित्र आत्मा हर एक हिर्दय में प्रधानता हो जाएगा बूलने वाले होटों और सुनने वाले कानों का खतना करें और जब यह सब खतम हो जाता है और हम इसे आपको समर्पित करें होने पाए हम इस भवन की चौखट से चल कर जाएं यह कहते हुए यह हमारे लिए वहाँ पर होना भला था पवित्रा आत्मा ने हमसे बात की जब हम वहाँ पर बैठे हुए थे और अब हम सब करने के लिए द्रण है जब संध्या का उज्याला चमक रहा है इसे प्रदान करें प्रभू होने पाए इस सभा के दोरान पुरुष और महिलाओं को एक नए सीरे से समझ को लेने का कारण बने होने पाए आप अन्य जबान के साथ बोलने वालों को खड़ा करें अन्य जबान के अनुवादक को खड़ा करें होने पाए आप भविश्वाने के दानों को खड़ा करें प्रचार को पास्चरों सुसमाचार प्रचार करने वालों और इतियाजिये को खड़ा करें जिससे की कलिसिया की उन्नती हो मिशिनरीयों को खड़ा करें ताकि बार शित्र में जाकर और इस महिमा में सुसमाचार को आगे ले कर जाएं जहां भी बचन जाएगा होने पाए ये अच्छी भूमी पर गिरे सौगुना फल को आगे लाते हुए क्योंकि हमें विश्वास है कि हम युक के अंत में रह रहे हैं जीवन का अंत निकट है इन चीजों को प्रदान करें पिटा और सब बातों से उपर इस समय पर प्रभू आप मेरी साहता करें उन्हें जो जरूत मंद हैं क्योंकि मैं इसे मांगता हूँ जैसे मैं इन सभाव के लिए खुद को आप के लिए समर्पित करता हूँ इश्यु मसी के नाम में आमीन अपका मनी आपका मनी आपका मनी आपका आपका मनी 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 आपका मन कर दो Ộ्लैनल इन और को बेड़ बेश्यू कि खाल let your hearts be understanding because I am going to speak to you, my people, by this the prophet. He is going to bring out of the depth of this my word thing that's going to make your understanding. He is going to open to us, to you, many things that you will never understand except to be spiritually discerned and revealed to you for his children. Let your hearts, children, look at something to him that he might be able to that he seeks to do the prophet to sing the same to your attention that he desires you to hear. This is a warning. This is the last time the words are going to be said to many people's hearts. This is a time that our understanding must be made truthful. So as a spirit speaks to our prophet, to the prophet, and our hearts that live under you, have understanding. Let us gather close that we miss something that is too great for us to make. Just say it alone. Have your word. Mighty God, who raised up Jesus from the dead, we are so glad to know that your spirit dwells among us. Always is he true and never a word of untruth. And now, Father, confirm further thy word as we read, for your glory and may ever heart as you have said, be prepared and ready for there will come for something. And the people will receive their last warning to turn from the things that they now do यह हो सकता है कि लोग अपने अंतनिम चेटावनी को ले लें ताकि उन चीजों से जिसे वे अभी करते हैं वे सही रास्ते की और मुड़ जाएं हम आपका धनिवाद करते हैं पवित्र परमिश्षर आपके पवित्र पुत्र के नाम में जो प्रभु एशु मसी है आमीन अब प्रकाशित वाक्य की किताब में जाएंगे पहला अध्याए अब पहले मैं प्रकाशित वाक्य के पहले तीन पदों को पढ़ना चाहता हूँ इशु मसी का प्रकाशित वाक्य जो उसे परमिश्षर ने इसलिए दिया कि अपने दासों को वे बातें जिनका शिगर होना अवश्य है दिखाए और उसने अपने सरदूत को भेज कर उसके द्वारा अपने डास योना को बताया जिसने परमिश्षर के बचन और इशु मसी की गवाई अर्था जो कुछ उसने देखा था उसकी गवाई दी धन्य है वह जो इस भविश्वाने के बचन को पढ़ता है और वे जो सुनते हैं और इसमें लिखी वी बातों को मानते हैं क्योंकि समय निकट आया है जैसा कि मैंने पहले कहा है अब इसमें हम इतियास और इतियादी के अनुसार किताब का और अब थोड़ा विश्लेशन देने की कोशिश करेंगे और हर बार जब आप मुझे उन पन्नों का हवाला देते हुए देखते हैं जो मैंने यहां लिखे हैं तो यह वे भिन्न भिन्न बाते हैं जिसे मैंने टिपड़ी करने वालों और इतियाजी से ली है अब इस किताब का लेकर कि यह हैं यहना है संत वो दिविय यहना जिसने भविश्य की पीड़ी ए को लिखा है बी मसियत युग के साथ अलग अलग युग की आवदी के साथ युगों के लिए निर्देशित किया प्रेणितों के दिनों से लेकर एक एक युग जो प्रभु के आगमन तक है और अब हरेक युग हमारे उत्तर अजिकार में प्रगट होता है हमारे प्रभु के सुरगा रोहन से लेकर उसके फिर से आगमन तक हरेक कलीसिया का युग उसकी आत्मिक इस्तिती का वरणन करता है E. हर एक कलीसिया का युग ध्यानपुरग अपने आप में उसके वचनानुसार के जरिये और उनके प्रति आत्मिक बात को बता सकता है जैसा की आत्मा बोलता है प्रतियग युग अपने आप को ध्यान से देख सकता है Each age bore the true vine of Christ the wise virgin and each age bore the grafted vine the foolish virgin हर एक युग मसी की सचे दाखलता को लेकर आती है वो समझदार कुवारी और हरे युग में दाखलता को जोड़ा या कलम किया गया था जो मुर्ग कुवारी है इतिहासकार मानते हैं यह योन्ना का जीवन है योन्ना अपने वर्षों के अंतिम समय में Ephesus शहर में रहा और वहीं पर मरा वह पत्मुस के टापू पर था उस समय उसने प्रकाशित वाकी की किताब को लिखा था यह उसके जीवन की कहानी नहीं थी बलकि भविष्य के युग में मसी की कहानी थी देखा यह एक भविष्य मानी थी योन्ना का जीवन नहीं मसी का जीवन नहीं लेकिन आने वाले युग की भविष्य मानी थी यह उसकी भविष्य मानी का कथन नहीं था लेकिन पूरी तरह से प्रभु के उस्सा के शब्द थे यह संत देविय योन्ना का प्रकाशन नहीं था लेकिन मसी प्रभु का प्रकाशन था यह एक नए नियम की अंतिम किताब है फिर भी यह सुसमाचार के आरम और अंत समय के काल को बताती है बाइबल के विद्वान सेमत होते हैं साथ कलीसिया के युक की पत्री जिसे लिखा गया था बविशे सूचक के ढंग में भविशे के युक के लिए पौलुस ने अपने दिन में वर्तमान के साथ कलीसिया के जीवन और मुहिमा के बारे में लिखा युना ने भविशे में की साथ कलीसिया की में में और जीवन के बारे में लिखा जो युना इन साथ पाश्टरों या संदेश वाहकों को संबोधित कर रहा था जो सीधे सारे मसीहों के लिए है जो इस साथ भिन दूतों के समय में थे अब प्रकाशित वाके की किताब अब हम लेने जा रहे हैं जैसा हम इसका सुभै और इस शाम के लिए इसका विशलेशन करेंगे और लगबग हम ग्यारा बजे और ग्यारा तीस तक बाहर जाने की कोशिश करेंगे कुछ इस तरह से और फिर आज रात साथ बजे फिर से आरम करेंगे अब इस पहले अध्याय का विशे पहला पर यह वास्तों में खुद के लिए बताता है क्योंकि यह इश्य मसी का प्रकाशित वाक्य है दूसरा पद संत देविय यहनना का है जो लेकक और सेवक है तीसरा पद आशिशो को उचारन करता है चौथे पस्ते लेकर छटवा पद कलिस्या को अभिवादन करता है साथ वापद गोशना करता है आठ वापद इश्य मसी की सरवच देविकता है नौ से लेकर बीस वापद पत्मुस का धर्शन है और चौदवा और पंदरवा पद भी उसके व्यक्तित्व के साथ प्रकार की महिमा का वर्नन करता है ओ ये सुंदर बात है जब हम मसी को उसके साथ प्रकार के व्यक्तित्व में देखते उसके व्यक्तित्व के साथ प्रकार के अस्थित्व में उसके महिमा में पुरूथान में अब शिर्चक चरित्र का वर्णन करता है, एशु मसी का प्रकाशन, संत दिव्य योहना का प्रकाशन नहीं, लेकिन परमिशर के पुत्र एशु मसी का प्रकाशन. अब प्रकाशन शब्द युनानी के लिए अपोलेप्स जिसका अर्थ है, खुलासा होना. और मैं उस शब्द को लेकर और इसे खोज रहा था. इसका मतलब है, अंतरभास ये हैं जैसे एक मुर्तिकार जो एक बड़ी मुर्ति को बनाता है और वो इसे एक परदे से ढाक देता है. और उसके बाद वो जाकर और इस परदे को फार देता है और खुलासा करता है कि परदे के पिछे क्या है, यह एक उजागर करना है. और यह किताब एश्यू मसी के व्यक्तित्व को इतना अधिक नहीं खुलती है, फिर भी यह निच्चित रूप से उसकी डैविक्ता और उसके साथ परकार के व्यक्तित्व की बात करती है, और उन चीजों की भी बात करती है, जो वो है जैसे याजक, राजा और इतियादी. लेकिन यह उसके कारियों के भविश्य का खुलासा करता है, उसके साथ कलिसिया युगों में जो आने वाले हैं, यह जब हमारा प्रबु धर्ती पर था, तो चेलों ने उससे पूछा, और कहा, गुरू, क्या तुम इस समय पर राज्य को वापिस इस्रेल को लटाओगे? और इश्यों ने कहा, इस घड़ी और समय को जानना तुम्हारा काम नहीं, और कोई भी नहीं जानेगा, कहा, यहां तक की पुच्र भी जैसा की अब तक नहीं जाना. लेकिन उसकी मिर्तिव, दफ्राने, पुनुर्थान और महिमा में उठा लिये जाने के बाद, उन्होंने परमिशर से कलीसिया के भविश्य को प्राप्त किया. तब वह वापस आता है, ताकि इस संदेश को कलीसिया के लिए लेकर आए, और उनके आगमन का ये संदेश और युग में से होते वे, उसकी कलीसिया की स्थिति को बताए. वह अपनी मिर्ट्यू, दफनाने और पुरूर्थान से पहले ऐसा नहीं कर सका, क्योंकि वह अभी तक इसे नहीं जानता था. लेकिन क्या आपने ध्यान दिया कि पवित्र शास्त्र यहां कैसे बताता है? एश्यू मसी का प्रकाशित वाकिय जो परमिश्र ने मसी को दिया. कैसे परमिश्र उस पिटा ने अपने पुत्र एश्यू मसी को प्रकाशन दिया और उसने अपने दूद को योन्ना के पास भेजा, जो इन चीजों को दर्शाता था. जो थी, जो है और जो होने वाली है. और यह बहुत ही खुबसूरत रुप से इस्थित है. अब इस आने वाले महान युग में जो योन्ना ने देखा, अब यह प्रकाशन पूरी तरह से उसे दिया गया था. ताकि मसी के विशिष्ट उदेश को बेपर्दा करे, वो क्या होगा और हर युग में कैसा बनेगा. यही वो कारण है कि मैंने आज सुबह कहा, अपना मन सची कलीशिया पर रखें. सची कलीशिया पेंटिकोस के दिन से आरम हुई. वहां कोई धर्म शास्त्री नहीं, ना ही बाइबल का विद्वान, या ना ही कोई इठिहासकार, जो कभी भी कह सकता है कि यह मार्टिन लूथर, वैसली, कैथोली युग या किसी अन्य युग के दिनों में आरम हुआ, या पेंटिकोस में आरम हुआ. यही कलीशिया का शुभारम होना था, यह शुरुआत थी, इसलिए किसी के साथ इस पर चर्चा करते हैं, तो आप पेंटिकोस के उस फाटक पर खड़े हो जाएं, और वे तब कहीं और नहीं जा सकते. बिल्कुल जैसे कि एक खेत में खरगोश को रखना, आप जानते हैं, जहां हर कहीं छेद होते हैं, तो आप इसे बंद कर देते हैं, वो ठीक उसी इस्तान पर वापस आएगा, जहां वो अंदर गया था. तो इसी तरह से, जो कोई भी कलीसिया और कलीसिया के युगों और पवित्रा आत्मा के कारेों के बारे में बात करता है, आप मूल बात पर वापस आएंगे उस शुरुआत में. इसे वहां पर वापस आना है, क्योंकि परमेशर अनंध है, और वह सरशक्तिमान है, इसलिए अनंध होने के नाते, वह ऐसा यहां कुछ नहीं कर सकता है, और वहां पर इसके विप्रित कुछ और करे, हर बार वैसा ही करता है, जैसे उसने इसे पहली बार किया था. जैसे पत्रस ने कहा उस दिन, जब अन्य जातियोंने पवितर आत्मा को पाया, उसने कहा, क्या हम पानी को रोक सकते हैं, यह देखते हुए उन्होंने पवितर आत्मा को पाया है, जैसा कि हमने आरम में पाया था. एशू जब वो धरती पर था, बोला और कहा, यह किसी ने आकर कहा, क्या यह हमारे लिए नियम के अनुसार है, किसी भी कारण से अपनी पत्नियों को दूर करें, इशू ने कहा, उसने नर बनाया, नारी बनाई, इस कारण से एक पुरुश, उसने कहा, लेकिन मुसा ने तो हमें तलाक के बारे में लिखा, इशू ने कहा, आदी से ऐसा नहीं था. आदी में वापस जाओ, इसलिए, यदि हम कलीसिया के युग के बारे में बात करने जा रहे हैं, तो हमें आदी में वापस जाना है, हर एक बोले गए कथन को एक तरफ रखते हुए, जिसे मनुश के युग में से होते हुए कहा गया है. यह बाइबल में किसी भी किताब की सबसे अधिकारिक किताब है, यह एक मात्र ऐसी किताब है, जिस पर मसी ने अपनी मोर लगाई है, यह एक आशिश के साथ आरम होती है, और एक शाप के साथ समाप्त होती है, धन्य है वो जो पढ़ता है, और शापित है वो जो इसमें से कुछ निकालता है. यह एक मात्र ऐसी किताब है, जिसे मसी ने स्वयम लिखा, संपुन बाइबल में से, उन दस आग्याओं को उसने अपनी उंगली से लिखा, यह सई बात है, यहुदियों ने उन आग्याओं को पक्ड़े रखा, और आज यह वो प्रकाशन है. और यदि शेटान बाइबल में किसी भी किताब से ग्रणा करता है, तो यह प्रकाशित वाक्य की किताब है, वहाँ दो है. वह सारे वचन से ग्रणा करता है, और यह वचन का पूरा सिद्धान्थ है, लेकिन यदि कुछ भी यह ज़्यादातर ग्रणा करता है, तो वह प्रकाशित वाक्य और उत्पत्ती है. क्योंकि उत्पत्ती आरम को बताती है, प्रकाशित वाक्य से प्रगट करता है, कि अंतिम दिन में उसके साथ क्या होने वाला है, एक हजार साल के लिए बांदा जाएगा, उसके बाद उसे और जूटे भवशकताओं और पशो को आग की जील में जिन्दा फेक दिया जाएगा. और वह उत्पत्ती की किताब पर आकरमन करेगा, इसके प्रमानित होने पर आकरमन करता है, वह कहेगा ये प्रमानित नहीं है और वह लोगों के दिमाग में हल्चन मचा देगा, देखो कि शैतान कहां पर पड़ा है, उस उत्पत्ती की किताब या प्रकाशित वाक्य की किता और परकाशित वांके किताब में, बाखि सारी किताबों की कितालों में, इसमें अधिक चिंड है, इसमें और अधिक चिंड है, क्योंकि यह बोष्य वानने की किताब है यह एक भविश्वानी की किताब है इसलिए इसे भविश्वक्ता की कक्षा के द्वारा समझा जाना है यह किताब हर किसी के लिए नहीं है इसे शायदी कोई समझ सकता है यह किताब एक विश्वर्क के लोगों के लिए बनाई गई है व्यवस्ता विवरन पर यह कहता है छिपीवी बातें वो वो प्रबु की है यह सई बात है और वो हम पर प्रगट करता है उसके बच्चों को छिपीवी बातों को तो यह उनके लिए नहीं शारिरिक मन वच्च की महान बातों को समझ बूज नहीं सकता क्योंकि यह उनके लिए मूर्खता है लेकिन जो लोग परमिश्र के वच्च के प्रेमी है यही है जिनके लिए यह किताब कलीसिया को लिखी गई थी इश्यू मुसी का प्रकाशित वाकिय एफिसियूस के कलीसिया के लिए इस मुर्णा की कलीसिया के लिए कलीसियाओं के लिए आगे तक इश्यू मुसी का प्रकाशित वाकिय मैं इसे पसंद करता हूँ और ध्यान देना यह बचनों की संपूर्णता भी है, सारी संपूर्णता और भगवलिक रूप से इसे बाइबल के अंत में सही स्तान पर रखा गया है सारी बात का प्रकाशन यहां पीछे एक आशिश के साथ रखा गया है, उनके लिए जो इसे पढ़ता है और इसे सुनता है, उनके लिए एक शाप है जो इसमें जोड़ेगा या निकालेगा, यह पूर्ण सिद्धान्त है, ओ, परमसत्य है, इसमें कुछ भी नहीं जोड़ा जा सकता है और जब कोई मनिश है, इसमें कुछ भी निकालने की कोशिश करता है, या इसमें कुछ भी जोड़ता है, तो परमिशर ने कहा कि वह उसी भाग को जीवन के किताब से बाहर निकाल देगा, समझे, यदि वह इसमें जोड़ेगा, तो वह किताब से अपना भाग निकाल लेगा, इसलिए जब हम अपने प्रभू के बहुत से प्रकार के प्रकाशन को देखते हैं, वो कौन है, वो क्या है, यदि कोई भी विक्ती इसमें कुछ जोड़ेगा, या इससे कुछ निकालेगा, तो वह एक गलत भविश्वानी होती है, बहुतों ने ये कहने के लिए कोशिश की है, उसके बाद में जोन के पास कुछ तो कहने के लिए था, लेकिन ये प्रभु इश्व का संपुन प्रकाशन था, उसके कलिसिया युग में और उसके दिन में हमारे प्रभु का प्रकाशन है, अब बेपर्दा होना का युनानी शब्द कुछ तो जो छपाया गया है, प्रकट होना मसी का, अब अगला पद हम दूसरे पद में पाते हैं, पहला पद मसी का बेपर्दा होना है, वो प्रकाशन या खोनना, ओ, कैसे अंतिम युग और प्रभु का आगमन प्रिनितों के लिए ढखा हुआ था, उन्होंने सवाल को पूछा, लेकिन केवल एक ही जीवित रहा, उसके पास प्रकाशन था, और फिर भी उसने इसे नहीं समझा, क्योंकि इतिहास अभी तक बना नहीं था, अब इस किताब का इतिहास, या इस किताब का संधर्ब, आसिया, माइनर, छोटे भाग में साथ कलीसिया को निर्देशित किया गया था, या तब था, या उन साथ कलीसिया की और निर्देशित किया गया था, उस दिन पर उन साथ की तुलना में और भी अधिक कलीसिया हैं थी, लेकिन उन में से हरे कलीसिया मात पूर्ण थी, वे उसके विशे में मात पूर्ण थी, जो विशेश था उस कलीसिया में थी, जिसका पालन आगे उस युग में से होते वे किया जाता रहा, जैसे एफिसियूस इसकी एक विशेश थी, इसमुर्ण ना, प्रेगमून, और आगे फिरजल्पिया, उन में से हरे कलीसिया में एक विशेश थी, जो विशेश ता आणे वारी युग में फिर से दिखाई जेती रही, ओ, यदि आप केवल कोई भी मनश्य उस बचनों की आत्मिक्ता को उप्योग करके से देख सकता है और कह सकता है कि भी प्रेणा से नहीं थे? आपकी वही प्रतिकिरिया, वही उद्देश, लोगों के वही मकसद इससे यह साबित होता है कि वचन प्रेणा से है ताकि यह देखे कि परमिशर उन बातों को कैसे लागू करता है? बस आप जो यहाँ पर कर रहे हैं यह किसी बात की प्रतिचाया है जैसे अबरहाम इजाक को भेट चड़ाने के लिए ले गया जो उसका इकलोता पुत्र था, यह परमिशर के अपने पुत्र को देने की प्रतिचाया थी उस सेक्रो वर्ष के बात की, किस तरह से यूसुप को बेज दिया गया था और वो जेल में था, अपने भाईों के द्वारा ग्रिनित किया गया था, और अपने पिता के द्वारा प्रेम किया गया था, इशू जो उसका नमूना था, किस तरह से आत्मा ने यूसुप उस एक मनश्य के जरिये से काम किया और उसने बस पूरी तरह से मसी के जीवन के नमूने को दर्शाया कैसे दाउद दाउद का पुत्र उसी पहाड पर बैठा है जब दाउद को राजा के रूप में ठुकरा दिया गया था और पहाडी पर चड़ गया जैतुन के पहाड पर पीछे मुड कर देखा रोते वे राजा के रूप में कुछ सो वर्शों के बाद दाउद का पुत्र उसी पहाड़ी पर चड़ गया ए असुरकित राजा के रूप में और यरुशलम के उपर रोया आत्मा नमूने और उस रूप में है ओ फिर क्या आप इस अंतिम दिन में मान पेंटिकॉस कलिसिया को देख सकते हैं? क्या आप देख सकते हैं कि कैसे पेंटिकॉस के दिन परमिशन ने इसका शुभारम किया इसी आत्मा को कलिसिया में सारे योगों में से होते हुए बने रहना चाहिए था? वे आपचारिक और बेरुक हो गए उन्हें एक संप्रदाय होना था उन्हें कलिसिया और राज्य को एक जुड करना था और उन्होंने आखिरकार ऐसा ही किया और सैकरो वर्ष के सतावट का कारण बन गए तब वे सुधारक वे बहार आते हैं और हर एक वर्ष वे आत्म से अलग होते जा रहे थे और सभाविक बातों से जुड़ते जा रहे थे इतना तक अब भी वे बस फिर से ऐसा करने के लिए तैयार हैं हम इन अंटिम समापन की घड़ी में रह रहे हैं जो कलीशिया की समापती हैं हम फिलेजलफिया में हैं मेरा मतलब लौत्किया कलीशिया युग में हैं अब पहला अध्याए पहला पद जिसे युणना को परिचे दिया गया था अब लेखक कौन है युणना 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 का एक प्रकाशित वाक्य नहीं था और हम जानते हैं कि ऐसा नहीं था क्योंकि यह प्रभु एशु मसी का प्रकाशित वाक्य था वह यह था वह एक केला होने के लिए चुना गया था और किताब अपने आप में इस बात का खुलासा करती है कि यह एशु मसी था जिसे वह प्रकट कर रहा था और इसे भेजा गया था और यहना को उसके दूद के द्वारा इसे वरनन किया गया हमने जानते कि दूद कौन था बैबल यह नहीं बताती है कि दूद कौन था लेकिन हम जानते हैं कि यह एक भविश्वक्ता था क्योंकि बैबल ने बाद में कहा कि मुझ एशु ने अपने दूद को इसलिए भेजा कि तुमारे आगे होने वाली बातों के विशह में गवाई दे तब हम पाते हैं कि जब यह ना दूद की आरादना करता है तो दूद ने कहा देखो कि तुम ऐसा मत करो प्रकाशित वाकिया 22 मैं सोचताओं कि यह उसमें है और उसने कहा क्योंकि मैं भविश्वक्ताओं का और तेरा संगी दास हूँ यह एलिया हो सकता है यह भविश्वक्ताओं में से एक हो सकता है यह ना एक प्रिनित था लेकिन इस भविश्वक्ता को बेजा गया था और यहना एक भविश्वक्ता होने के नाते उसके बाकी की पत्रियों में सभाव को देखें यह साबित करता है कि इसे यहना ने नहीं लिखा था क्योंकि उसमें यहना की तरह का कोई सभाव नहीं है पहले यहना की किताब को लें दूसरे यहना इतियादी और इसे पढ़ें और उसके सभाव को देखें यहना एक लेखक था और एक प्रिनित था लेकिन यह एक भविश्वक्ता की आत्मा है यह पूरी तरह से एक अलग ही व्यक्ति है, देखा, यह योना लेखक नहीं था, योना का प्रकाशित वाक्य नहीं था, यह तो कलिस्या के लिए एश्यु मसी का परमिशर का प्रकाशित वाक्य था, और यह था, यह ना तो केवल एक लिखक था, लिखने वाला, और किताब उसी बात को गोशित करती है, अब यह यहना को संबोधित नहीं किया गया था, इसे तो कलिस्या को संबोधित किया गया था, तो ठीक है, उस समय पर यहना एफिसियो कलिस्या का पाश्चर था, और अब किताब यहना को संबोधित, मतलब कलिस्या को संबोधित करती है, ना ही यहना को, अब तीसरा पत वह आशिश की गोशना करता है इसे सुनना धन्य है वह जो इस भविश्वाने के वचन को पढ़ता है और वे जो सुनते हैं और इसमें लिखीवी बातों को मानते हैं क्योंकि समय निकट आया है कौन सा समय निकट है जिस समय ये बाते घटित होती है जब ये इश्व मसी का प्रकाशन हरे कलीशिया युग में पूरा होता है अब उसका इसके इस तरह लिखने का जो कारण है यदि उसने कहा होता ठीक है अब वो वे उसके लिए देख रहे थे यदि यह प्रकट हुआ होता था यदि वो यह यदि योड़ना को प्रकट हुआ होगा कि वो आने वाला था जैसे ही वे कलीशियाएं वहां पर समावत हुई थी इसी तरह से योड़ना ने इसे सोचा लेकिन यदि ऐसा था तो वे कलीशियाएं जैसे ही वे इस्तमावत हो गई वे आकर यदि वो जानता था यदि यह उस पर प्रकट किया गया था कि साथ लंबे कलीशिया काल होने जा रहे थे जो कई हजार वर्ष हैं मतलब कई सैकरों वर्ष तब प्रतिक्षा का कोई कारण नहीं होगा वे तो बस अपनी कलीशिया की युग को जीते इसलिए परमिशर ने से बोला और यह उसके लिए प्रगट नहीं हुआ यह मार्टिन लूथर को प्रगट नहीं हुआ वे बाते जिसे जॉन वेसली ने वचन के बारे में जानी यह बैप्टिस को प्रगट नहीं हुआ जो पेंटीकोस्टिल वचन के बारे में जानते हैं क्योंकि यह एक अलग ही यूग में हैं यह अलग समय हैं और परमिशर उसकी बातों को बस रितू में प्रगट करता है ओ आप दाने को बसंद रितू में बोकर और उसी समय पर कटनी नहीं कर सकते हैं आप एक बीज को बोते हैं और यह परीपकोता के लिए बढ़ता है परमिशर अपने बचन को बोता है और फिर यह तब बंडे लगता है और तब हम पीछे देख कर और कहते हैं यह वहाँ पर था क्योंकि निश्चे ही हम इसे प्रगट होने के बाद देखते हैं अब धन्य हैं वो वचन आशिश की घोशना तिसरे पत पर उनके लिए जो उसके रहस्यों को पढ़ते या सुनते हैं करना शारेरिक मन इसे अस्विकार कर देता है क्योंकि शारेरिक मन इसके बारे में एक भी चीज नहीं जानता है कोई आशर नहीं कि शारेरिक मन इसे नहीं जानता क्योंकि यह उस शारेरिक मन में शैतान है और शैतान प्रदशित हुआ है और शैतान खुद को प्रदशित नहीं करवाना चाता है आप ध्यान देना कि शैतान के लिए यह कितनी ब्यानक बात है जब वो सोचता है कि वो प्रदशित होने वाला है उन सभाव में से एक में देखें लोगों की प्रतिक्रिया को देखें आप सभाव में देख लेना शैतान के प्रदशित होने से ठीक पहले किसी एक व्यक्ति पर आप देखेंगे उसका चैरा बदल रहा होता है आप देखना मेरी जानते की क्या सोचें उसी वक्त पवितरा आत्मा नीचे उतराता है और उस शैतान को प्रदशित करता है ओ वह इस प्रकार की सभा से ग्रणा करता है यही वो कारण है कि हमारे पास इस तरह की लड़ाई थी क्योंकि परमेशर का वचन शैतान को प्रदशित करता है समझे यह बटाता है कि वो क्या है जैसा कि आप कहते हैं वो इस तरही वहाँ पर बैठी हुई है पुईतरा आत्मा की प्रणा के नीचे कहते हैं उसका नाम कुमारी जॉनस है वह फलाना और फलाना से आई है वह क्या करता है वह उसकी आत्मा को लेता है उसे एक इस्तान पर लाता है आप मुझे कैसे जानते हैं वह मनुश मुझे नहीं जानता है इसलिए यह कोई तो आत्मा होना चाहिए यह किस तरह का आत्मा है यह परमिश्वर का आत्मा है कैसे मेरे साथ क्या बात है आपको शर्य रोग कैंसर है या जो कुछ भी हो लेकिन योवा यो कहता है ओ ओ ओ शेतान किस तरह से गरना करता है क्योंकि यह उसे बे नकाब करता है अब शारिरिक मन देखता रहता है कहता है या मनों को पढ़ने वाला है मनों वे ज्यानिक है वे नहीं जानते या उनके लिए मुर्खता है लेकिन उनके लिए जो जानते हैं कि यह क्या है ओ च्या ही आशिश है यह क्या है एक प्रकाशन है किसका एक प्रकाशन पुल्पिट पर उस एक मनुश्य का एशू मसे का जो इस अंटिम कलिसिया यूग में है खुद को प्रगट करते हुए जैसे उसने प्रतिग्या की थी कि वो करेगा समझे यह एक प्रकाशन है देखो और शेतान उस से घृ ना करता हैं ओ व किस तरह से घृ ना करता है व बे नकाब हुआ है उसकी योज़ना को जागर करता है शेतान प्रकाश अब वह एक प्रकाशित वाक्य से क्यों गिरना करता है वह प्रकाशित वाक्य के विरोध में क्यों है ऐसा इसलिए है क्योंकि परमिशर के वचंग का संपुन सिध्धान और परमिशर की कलिसिया पूरी तरह से प्रकाशन पर बनाई गई है यह कभी भी एक इसकुल के जरिये से नहीं आएगा कोई फरक नहीं पड़ता हमारे पास कितने भी अच्छे धर्म विद्याले हो वे बहुत पीछे अंदकार में युग में है बाइबल और कलीसिया पूर रूप से एक प्रकाशन है आए हम खोलेंगे मैंने या कुछ वचन लिखकर रखे हैं मती सोलवा ध्याय और अठारवा पद आए हम थोड़ा मती 16-18 पर ध्यान देंगे देखेंगे हम वचन कहां पर है ये प्रकाशन कहांपर है इस पहड़ी से आ रहा है надо एशु ने उसको तर दिया कि हे शमुन जोना के पुत्र तो धन्य है क्योंकि मासा लहुने नहीं परंतु मेरे पिटा ने जो स्वर्ग में है ये बात तुछ पर प्रगट की है और मैं भी तुछ से कहता हूँ कि तु पत्रस है और मैं इस पत्थर पर अपनी कलीसया बनाऊंगा और अदलों के फाटक उस पर प्रबल न होंगे अब कैथलिक कलीसया कहती है उसने इसे पत्रस पर बनाया ठीक है यह यह वास्ता में बहुत ही शारिरिक सोच है आप एक आत्मिक मन के लिए कल्पना नहीं कर सकते हैं कि वो इस तरह की समझ को रखेगा परमिशर के रूप में अपने खुद के पुत्र के साथ वहां खड़ा हुआ है और फिर भी एक साम मनुष्य ने इसे साबित कर दिया वह उस पर उसी आत्मा के साथ उसने इशु को शाब दिया और उसे ठीक उसके सामने इंकार कर दिया यह पत्रस नहीं था या ना तो वह एक चटान था जो वां पड़ी थी जैसा कि कुछ कलीसियाओं को दावा है कि वो था एक चटान नहीं था क्योंकि पत्रस वह जिस चटान के बारे में बोल रहा था वह पत्रस नहीं था नहीं वह स्वयम था अब प्रोटेस्टेंट लोगों में से बहुत से कहने के कोशिश करते हैं या इशू था या तो वो था जिस पर उसने कलीसिया को बनाया वो नहीं या फिर भी गलत है यदि आप ज्यानने यह इशू नहीं था ना तो यह पत्रस था यह प्रकाशन था मा सौ लहू ने तुझे इसे प्रकट नहीं किया है परन्तु मेरे पिता ने जो स्वर्ग में है यह प्रकाशन को दिया है देखो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ अधन के बगीचे में वहां कोई वचन ने लिखा था और फिर वे दो लड़के केन और हाविल और वे दोनों एक बलिदान को करना चाहते थे और परमिशर के द्वारा पक्ष को पाना चाहते थे जब उन्होंने वैसा ही किया केन ने आकर और एक वेदी बनाई हाविल ने एक वेदी बनाई तो ठीक है यदि यही सब परमिशर की आवशकता है तो परमिशर केन को दोशी ठहराने के लिए अन्याई होगा तो ठीक है तब केन ने एक बनिदान किया वैसे ही हाविल ने किया दोनों ने एक बनिदान किया केन ने अरादना की और हाविल ने भी वैसा ही किया केन ने वज सब कुछ किया जो हाविल ने किया था पर्मिशर की आवशक्ता है तब पर्मिशन ने केन को वास्तों में यही करने के लिए दोशी ठहराने के लिए अन्याई होगा जो उसने करने को कहा था लेकिन आप देखें हाबिल एक प्रकाशन के द्वारा वो जानता था कि वो फल नहीं था जिसे उस अदन के बगीचे में लाया गया था जैसा कि आज बहुत से शारेरिक मनवाले सोचते हैं हाबिल ने आकर और भूमे के फल को चड़ाया और परमिशन ने से अस्विकार कर दिया लेकिन ये प्रगट किया गया था मेरा मतलब है केन ने ऐसा किया मुझे शमा करें केन ने भूमे के फल को भेट चड़ाया क्योंकि उसने सोचा कि अदन के बगीचे से उन्हें बाहर लाया गया है प्रकाशन को देखना इससे अस्थ हमेती को देखना देखो किस तरह से आज ठेस पहुचाता है लेकिन ये फल नहीं था जो उन्हें बाहर ले आया हवा ने कभी सेफ नहीं खाया था निश्चे ही सेफ खाने पर उसे नगन होने का एसास कैसे हुआ ये तो यौन जीवन से सम्मंदित बात है होना था अब हम इसे एक अध्यन के रूप में लेते हैं और हमें इसमें वापस जाना है उनके पास इस पर एक वचन भी नहीं है उसमें से कुछ कहते हैं तो ठीक है उसने कहा मुझे प्रभू से एक पुत्र मिला है जिहां शरीमान वैसा ही वैश्य को मिला है परमेशर को ही सारा जीवन बनाना है लेकिन यह एक दूशित जीवन है उस लड़के के सभाव को देखो वह अपनी पिता शैतान का था ग्रना रखने वाला गंदा हत्यारा देखा और फिर कैसे हाबिल जब वे उसके माता पिता ने शायद उसे बताया कि पेड़ पर फल लगा था और इतियादी लेकिन यह हाबिल को प्रगट हुआ था हाबिल जाकर और एक मिम्ना ले आया लग के लिए जीवन को लेते हुए ना ही एक फलदार पेड़, सिव और केले और नाशपती को लाते हुए लेकिन हाबिल एक आत्मिक प्रकाशन के द्वारा इबरानियों ग्यारा परमिशर के लिए एक और अधिक उत्तम बलिजान को चड़ाया परमिशर इसकी गवाई देता है क्योंकि यह विश्वास के द्वारा उस पर प्रगट हुआ था यही है जहां परमिशर अपनी कलीश्या को बानता है क्योंकि मास और लहु के द्वारा यह कभी प्रगट नहीं हुआ इसे एक धरम विज्वालय में कभी नहीं सिखाया गया किसी ने कहीं भी आपको यह नहीं सिखाया लेकिन मेरा पिटा जो स्वर्ग में है उसने इसे तुम पर प्रगट किया है वहां सारी बात प्रकाशन पर है संपून कलीश्या एश्यू मसी के प्रकाशन की इस चट्टान पर मैं इस कलीश्या को बांदूँगा आप हो सकता है जो पास्टर कहता है उसे ले सकते हैं दर्म विद्यारा जो सिखाता है उसे ले सकते हैं आप कलीश्या जो कहती है उसे ले सकते हैं और यह अब भी सही रही है आप इसे उत्तम बोली से समझाने में शक्षम हो सकते हैं लेकिन जब तक परमिशर आपको ये प्रगटनी करता कि एशु मसी उसका पुत्र है और आप उसके लहु के जरिये से बचाए गए है उस प्रकाशन पर कि वह मेरा उधार करता है इस चट्टान पर मैं अपनी कलीसिया को बाढ़ूंगा और अदलों के फाटक उसके विरोध में प्रबन नहीं हो सकते सो तब आप देखते हैं कि शैतान प्रकाशन के किताब से इतना विरोध में क्यूं है जो कुछ भी प्रगट हुआ है आत्मिक प्रकाशन शैतान इसके विरोध में है इसलिए वह आज सेवकाई के विरोध में है इसलिए ये क्या है मसी का प्रगट होना कलिसिया को इसके बड़े संप्रदायों और संगठनों और उसके छोटे फूलों वाले संदेशों और इत्याजी के साथ आगे बंड़ने जे उन्हें आगे बंड़े जे शैतान उससे परिशान नहीं होता है उन्हें कोई परिशानी नहीं होती है हर कोई उनकी प्रीट पर थप थपाता है जब एक समय आता है कि परमिशर पवित्र आत्मा के जरिये से मसी को कलीस्या में वापस प्रकट करता है समर्थ और प्रमाण के साथ बिमारों को चंगा करते हुए और चिन्नों को देते हुए जिसे उसने कहा कि विश्वासियों के पीछे पीछे जाएंगे बेपूरे होंगे उसके बाद शैतान अपने बिश्तर पर से उड़ जाता है वह इसके विश्वे में कुछ तो करने लगता है उस समय तक शैतान परवानी करता है कि आप कित्ते कलीस्या से जुड़ते हो वह परवानी करता कि कित्ते ही लेकिन जब मसी आपको ये प्रकट करता है कि वह परमिश्व का पुत्र है और जो कारिय उसने किये वह तुम भी करोगे नहीं कुछ और काम को लेकिन उसी काम को करोगे वो जो मुझ पर विश्वास करता है संत यहुना 14.7 वो जो मुझ पर विश्वास करता है जो कारे मैं करता हूँ वो भी करेगा उनी काम को करेगा और इससे बढ़कर करेगा क्योंकि मसी पवित्रा आत्मा के बप्तिस्मा का प्रचार नहीं कर सकता जो बढ़कर काम होगा वो इसे उनके पास नहीं ला सकता था क्योंकि पवित्रा आत्मा अभी तक नहीं दिया गया था लेकिन जब इशु ने आकर और उसके जीवन को बलिदान किया और पवित्रा आत्मा वापस आया तो वे लोगों के लिए अनद जीवन को प्रदान कर सकते हैं यही वो बढ़कर काम है लेकिन चिन और अद्बुत काम एशु ने इस पष्ट रूप से मरकुस सोला में कहा तुम सारे संसार में जाकर और हैरेक स्रिष्टी को सुसमाचार प्रचार करो कितना दूर तक सारे संसार को कितनों को हरेक स्रिष्टी को जब तक उस सुसमाचार का प्रचार होते जा रहा है यह चिन उनके पीछे बीछे जाएंगे जो विश्वास करते हैं और जब यह एक प्रकाशन बन जाता है भाई तब तुम उस राज्य के पास होते हो इस चट्टान पर मैं अपनी कलीसिया को बांदूंगा और अदलों के फाटक इसके विरोध में जै नहीं पा सकते क्योंकि वो पुरुष यास्तरी जो वहां पीछे किसी समय अकले उस रेगिस्तान में रहे हो जैसे मुसा था और परमिश्र का प्रकाशन पवित्र आत्मा के जरिये से उसके सामने प्रकट किया जाता है वहां उसे कोई भी हिला नहीं सकता है वह उतना ही दिर्ण और मजबूत होता है जितना वह हो सकता है शैतान प्रकाशन से ग्रणा करता है वह उसे बिलकुल पसंद नहीं करता है जो उसकी योजना को चौपट कर देता है किताब की प्रकती बताती है कि योदना ने इसे नहीं लिखा था ये सही बात है क्योंकि वे दूसरे वे उसकी लिखी हुई है लेकिन उसकी पृणदा नहीं है यह परमिश्र की पिर्णा है जो किताब को लिखती है तो ठीक है आईए देखें कि यह अब क्या कहती है धन्य है वह जो इस भविश्वाने के वचन को पढ़ता है और वे जो सुनते हैं इसमें लिखी हुई बातों को मानते हैं क्योंकि समय निकट आया है अब समय नजदीक है क्या जब इश्वमसी का संपूर्ण प्रकाशन उसके कलीसियाओं के लिए ज्यात करवाय जा चुका है और जैसे जैसे युग निकलते जा रहे हैं ये बस वैसे वैसे उन्हें प्रगट होता है अब हम ठीक अंत समय पर हैं इसलिए अब हम वास्तों में संसार के अंत में हैं हम संसार के इतिहास की समाप्ती पर हैं और इससे पहले ये सब्ता खत्म हो और परमिशन हमारे साथ है हमारी साहता करते हूए हम साबित करेंगे कि हम कलीसिया की यगों की समाप्ती पर हैं हम फिले या लोत्किया कलीसिया युग में है जो सारे युगों की समाप्ती है हम राजनेतिक संसार के समाप्ती पर है हम सभाविक संसार के समाप्ती पर है हम सारी चीजों की समाप्ती पर है हम हर एक सभाविक चीज के अंत में है प्रविश करने के लिए तैयार है एक दिन आते हुए मैं सोचता हूँ कि मैं शेवरे पो जा रहा था या कहीं से आ रहा था मैंने देखा मैंने कहा पेड मर रहे हैं घास फूस मर रहे हैं फूल मर रहे हैं मैं मर रहा हूँ संसार मर रहा है हर एक चीज मर रही है इस संसार में की सारी चीजे मर रही हैं हम आज सुबह यहां पर बैठे हुए हैं मर रहे हैं निश्चित रूप से कहीं तो एक ऐसा संसार है जहां सब कुछ नहीं मरता, यदि वहां एक है, जहां सब कुछ मर रहा है, वहां पर एक होना है, जहां सब कुछ जीवित रहता है यही है जिसके लिए हम तीवर इच्छा रखते हैं, उस इस्तान पर जाने के लिए जहां अविनाशी पेड़ खड़ा रहता है, ओ जहां सब कुछ अमरहार है और यह परमिश्र की मैमा में खड़ा रहता है अब अब पहले तीन पर हमने अभी लिये थे जो बुनियाद को डालते हैं, पहला एशु मसी का प्रकाशन, दूसरा यह एक दूद के द्वारा यून्ना को दिया गया था, और तीसरा है धन्य है वे जो पढ़ते हैं, उनके लिए आशीश है, और यदि आप नहीं पढ़ सकते हैं, धन्य है वे जो सुनता है आप नहीं पढ़ सकते हैं, आप बस इसे सुन लीजिए, बस ऐसा ही है धन्य है वे जो पढ़ता है, और यदि तुम नहीं पढ़ सकते, धन्य है वे जो सुनता है, क्योंकि समय नजदीक है अब कलपना कीजिए कि इसके सिद्धान का क्या मतलब है, यहुना जो वहां लेखक था, जिसने इसे लिखा, ऐसा था, यहां यहुना है, जो बस आशीशों और इत्याजी को कह रहा है अब मुझे जो लगता है कि यह ऐसा था पुराने नियम में, याजक एक सुबह खड़े होकर और वचनों को पढ़ता है, सबा के लोग सुनते हैं, बहुत से लोग नहीं समझ पाते हैं तो उसने कहा धन्य है वो जो पढ़ता है और वह जो सुनता है, समझें, पढ़ने वाला और सुनने वाला वो एक जो पढ़ता है और सुनता है, वह धन्य है सो यदि आप बस इसे बैठ कर और इसे सुनते हैं, तो आप धन्य हैं, धन्य है वह जो पढ़ता है और वह जो सुनता है, क्योंकि समय नजदीक है अब चार से छे कलीसिया के लिए एक अभिवादन है, अब हम इस चार और छे पत को लेना चाहते हैं अब इससे पहले कि हम इस पर जाएं, मैं सोचता हूँ कि हर एक जन अब गयराई से सोचने की कोशिश करें, अब ये क्या है, ये एशु मसी का प्रकाशन है, जहां परमिशर ने समय पर से परदा उठाया था यहां वो समय है, जो इशु नहीं देख सका, जब वो यहां पिर्सी पर था, कलिसिया युगों में, कि क्या बात जगए लेगी सो परमिशर ने परदे को निकाल दिया, उसे पीछे की और खीचा, और यहुना को अंदर जाने दिया, और दिखाया, कि हर एक युग में क्या करने जा रहा था, और इसे एक किताब में लिखा, और इसे साथ कलिसियाओं के लिए भेज दिया, यह क्या है, मसी उसके कारे करने के दिनों में प्रगठ हुआ, यह कारे से भरी हुई किताब है, और यह एक भविश्वाने की किताब है, जिसे मसी देता है, परमिशर ने हमें अपने दूद के द्वारा दिया है जिसे योणना ने लिखा है और ये हर किसी के लिए एक आशिश है जो इसे पढ़ेगा या पढ़ते वे सुनेगा क्योंकि समय नजदीक है जब ये सब पूरा होता है अप एक अच्छी तैयारी है और याद रखें हम कलीशिया को मन में रख रहे हैं एक तरफ कलीशिया का आरम हुआ दूसरी और कलीशिया समाप्त होती है इससे भी अधिक बताएंगे सोबार की रात को जब हम कलीशिया की योगों को लेंगे यूना की और से आसिया की साथ कलीशिया की नाम उसकी और से जो है और जो था और जो आने वाला है और उन साथ आत्मों की और से जो उसके सियासन के सामने है अब हम रहस्यों और चिन्नों के गेरे भागों में आ रहे हैं ये उन कलीशियाओं को संबोधित करता है जो आसिया माइनर छोटे भाग में है उसके पास वे यूग उस समय पर जो भविश्य में आने वाले थे और उसने उन्हें उपर उठाया और उनके काम के लिए प्रशनशा की और जो उन्होंने किया था लेकिन अब यह उन कलीशिया को संबोधित करता है वे साथ कलीशियाओं जो आसिया माइनर छोटे भाग में है अब आसिया माइनर छोटे भाग में नहीं पूरा आसिया आसिया का महादीप यह बस छोटा सा भाग था वे दावा करते हैं कि एक इस्तान जो लगबग पैंसल्वेनिया राज्य के आकार का है देखो या ऐसा ही कुछ या इंडियाना बस एक छोटा सा इस्तान जहां ये साथ कलीशिया इस्तापित है वहां उस समय पर उन कलीशियाओं से और भी अधिक थी और लेकिन इसने उनके चरित्र को प्रकट किया अब मैं यहां वही पढ़ रहा हूँ जो मैंने इसके इतियास से पढ़ा है और वह शापित है वह जो सुनता है या इसे ध्यान नहीं देता वहां यह इस्ताप्र देता व边िट वहां जो अर्ण वहां वहां विज वहांशिक झाल्यान एवां प्रण। चार पज में नीचे आता है जिसे हम यहां कुछ समझाना चाहते हैं उसकी ओर से जो है और जो था और जो आने वाला है और उन साथ आत्मों की ओर से जो उसके सियासन के सामने है अब यह आत्माएं हम उन्हें बाद में ले लेंगे अब यहां यह व्यक्त करता है यदि आप इसमें ध्यान देंगे साथवे पद में और आठवे पद में वा फिर से आता है और कहता है फिर से व्यक्त करता है अब देखना अब साथ कलिस्याओं को संभोदित किया गया है उसकी ओर से जो है और जो था और जो आने वाला है जो था एक समय अब है और जो आने वाला है अब वो यहां उसके तीन प्रकार के उसके काम के उसके तीन प्रकार के प्रकटी करण को व्यक्त करता है अब यदि आप आठवा बचन लेंगे हम बस एक मिनट में इस पर आएंगे हम आठवा बचन लेंगे मैं ही अलफा और ओमेगा हूं आदी और अंत हूं प्रबू यह कहता है वह जो है और जो था और जो आने वाला है जो सर्व शक्तिमान है अब हम चौथे और छटवे पत को पकड़े हुए हैं जासते हैं वे दोनो एक ही हैं एक वो कहता है एक वो जो था जो है जो आने वाला है वो कलीसिया के सामने क्या रखने के कोशिश कर रहा है उसकी देविक्ता को आज लोग उसे एक भविश्वक्ता बनाने की कोशिश करते हैं वह एक भविश्वक्ता से बढ़ कर है और कुछ लोग उसे तीन परमिश्व बनाने की कोशिश करते हैं वह तीन परमिश्व नहीं है वह एक परमिश्व है जो तीन कारे स्थानों में रहता है एक ही परमिश्व के तीन प्रकटी करण है अब याद रखें यह प्रकाशन है और जो कोई भी इसे सुनता है और इस किताब की कही हुई बातों को बनाय नहीं रखता है उसका भाग जीवन की किताब से लिया जाएगा इश्व अपने आपको तीन परमिश्व के रूप में प्रकट नहीं कर रहा है लेकिन एक ही परमिश्व और तीन कारे स्थान है और जो चर्च अजिन और जो प्रकट रहा है उख यह थोड़े देर बात गहरा होने जा रहा है जब हम उन कलीसिया युगों में जाएंगे और देखेंगे कि उन्हों ने कहां खो दिया इसने नीसियन परिश्व में एक बड़े अलगाव को लाया वे दोनों ही और दोनों ह गेरे छोड़ पर निकल कर चले गए और उन्होंने अंतिम दिनों में फिर से इसी तरह का काम किया ठीक उसी तरह जैसे एक पूर्व नीसियन परिश्व फिर से क्योंकि वहाँ पर एक और को होना है बस ये उतना ही निश्चित है जैसे कि मैं यहाँ पर खड़ा हूँ कैतोलिक और प्रोटेस्टन कलिसिया एक साथ किसी बात पर तो एक जुट होंगे या एक दूसरे से सहमत होंगे अब वहाँ कैटरबरी के मुखे बीशव को देखें ये सब ठीक एक साथ एकटा हो रहा है और बाइबल में ना ही एक तरी गुरुआत्मक परमिशर के शिक्षा है वहाँ एक परमिशर है और ये प्रकाशिक तुआकी की किताब में यहां प्रगट होता है जो वचनों का संपून सिध्धान्द यहां पर साबिद हो सकता है और मसी ने उस पर अपनी मोहर लगाई यही वो बात है यदि कोई इसमें से निकालता है या इसमें जोडता है तो उसी तरह उसे उसके लिए जीवन की किताब से निकाल दिया जाएगा इसलिए इसकी और बढ़ना है नहीं स्वार्सी धंग से इसकी और बढ़ना है एक खुले हुए हिर्जा से और एक खुले हुए मन के साथ अब नीसिन परिशत पर वे दो बड़े निरने पर आते हैं पर ओ उस दिन पर उनमें से बहुतों के पास जो प्रारम की करिशिया के पूर्वश थे उनके पास दो किनारे के द्रिश्टी कोण थे उनमें से एक द्रिश्टी कोण त्रियकता परमिशर का था जो एक त्रियात्मक है और दूसरा एक था जो एक परमिशर का है और वे दोनों अस्तिर्तों में आकर और वे सीधे अलग-अलग निकल गए इस तरह से बाहर त्रियकता एक तीन परमिशर के वेक्ति का अस्तान बन गया एक अत्व जो एक एकाई बन गई बिल्कुर उतना ही गलत जित्ता की दूसरा गलत था तो वे दोनों अलग-अलग निकल गए लेकिन ठीक यहां पर सत्य प्रगट होता है एशु अपना स्वेम का पिटा नहीं हो सकता था नहीं यदि उसके पास पवित्रा आत्मा के अलावा एक पिटा है तो वह एक नाजायज बालग है और नहीं पवित्रा आत्मा ने उसका गर्बधारन किया और उसने कहा कि परमिशर उसका पिता था तो पवित्रा आत्मा और परमिशर यह मती एक अठरा है यदि पवित्रा आत्मा और परमिशर को एक ही व्यक्ति होना है या तो उसके दो पिता हैं और उसे इमैनियुल कहा गया था जो की परमिश्र हमारे साथ है उसने दावा किया जब वो धरती पर था कि वो और पिता एक थे मैंने यहां सारे वचनों को लिख कर रखा है ताकि आप देख सके क्या हमारे पास यह प्रिश्न या कुछ तो था अब जब वह यहां प्रगटी करण में आया था उसके अस्तित में होने के तीन प्रकार के कारेस्तान के रूप में वो जो था वो जो है वो जो आने वाला है वो सर्वशक्तिमान अब वहां कोई तीन परमिश्र नहीं है एक परमिश्र है और नीसियन परिशद में ऐसा करने के लिए उन्हें ऐसा करने के लिए एक तिरियक्ता को लेना था क्योंकि रोमन संसार में उनके कई जेवता थे उन्होंने अपने मरे हुए पुरुजो की प्रात्ना की मेरे पास ठीक यहां पर इतियास है जहां हम इसका हवाला दे सकते हैं समझे उन्होंने अपने मरे हुए पुरुजो की प्रात्ना की यही वो कारण है कि उनके पास संत सेसलिया और संत मार्कस और संत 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 है जब प्रिनित पत्रस ने कहा परमिशर और मनश के बीच उस मनश इश्य मसी के अलावा कोई और बिचवाई नहीं है वो ही एक है उनके पास एक तिर्यात्मक परमिशर होना था तो उनके पास जूपिटर, मार्स, वीनस थे और यह सई नहीं था यह सब को एक परमिशर पर डाल देते हैं तो उन्होंने बस इसे अलग कर दिया और परमिशर के तीन प्रकार के तीन अलग-अलग कारेस्तान बना दिये लेकिन यह प्रकाशित वाक्य में इस पश्ट रूप से यहां कहता है वो कौन है? मैं वो हूँ वो जो था, वो है और वो जो आने वाला है वो सरशक्तिमान हम इसे यहां थोड़ी जिर बाद लेंगे उसने कहा मैं अलफा और ओमेगा हूँ ए टू जेड, संपुन, यूनानी वर्नमाला सोसन की घाटी का फूल शारौन का गुलाब पिता, पुत्र, पवित्र आत्मा वो जो था, जो है और आने वाला है दावुद का वंश और संतान वो परमिश्वर है साथी सबसे पहले तिमोथियूस 3.16 और इसमें संदे नहीं कि भक्ती का बेद बड़ा है अर्थात, वो जो शरीर में प्रगट हुआ आत्मा में धर्मी ठहरा सर्दूतों को दिखाई दिया जगत में उस पर विश्वास किया गया और मेमा में उपर उठाया गया परमिश्वर ना ही कोई तीसरा वेक्ती या भवशक्ता नहीं है लेकिन परमिश्वर स्वयम मनश रूप में प्रगट हुआ अब यह एक प्रकाशन है याद रखें अब परमिश्वर आदे में महन यहवा था जो अगनी के एक इस्तम में रहता था इस्रायल के उपर मंडरा रहा था और उनकी अगवाई की जो परमिश्वर था वाचा का दूद पहाड पर उतर आया सारे पहाड ने आग पकड़ ली अगनी पहाड पर से उपर उठनी लगी और दस आग्याओं को लिखा उसे परमिश्वर का प्रितित्व कहा गया था उसके बच्चों के लिए उसके लोगों की चुनी हुई जाती वे यहुदी फिर वही परमिश्वर एक क्वारी से जन्मा देह में प्रकट हुआ जो देह उसने मर्यम के गर्ब में बनाई गई थी और रहा था और डेरा किया और उसके तंबु को तान दिया जैसा वह था मनश्वर जाती के बीच में रहा और वही परमिश्वर देहदारी हुआ हमारे बीच में वास किया बाइबल ऐसा कहता है परमिश्वर मसी में था वो शरीर एशू था एशू उसमें परमिश्वत्यों की देह की परिंपूरता वास करती थी अब उसे तीन वेक्ती नहीं बनाई जा सकता तीन परमिश्वरों के लिए बप्तिस्मा मत दो एक ही परमिश्वर है देखा एक परमिश्वर अब ये वही परमिश्वर देहदारी हुआ था उसने कहा मैं परमिश्वर से आया हूँ और मैं परमिश्वर के पास जाता हूँ उसके धर्ती पर से विलिप्त हो जाने के बाद उसकी मिर्ती होने पर दफनाना और पुनुर्थान और उठाए जाना फिर पौलुस वहां उसे दश्मिश्च के रास्ते पर मिला जब उसे उस वक्त शाओल कहा जाता था और एक आवाज आई और कहा शाओल शाओल तुम मुझे क्यों सताता है उसने कहा तुम कौन हो उसने कहा मैं एशु हूँ और वह अगनी का एक इस्तंब था एक प्रकाश जो प्रिनित की आखो को अंदा कर दिया था वह मुड गया था वही एशु वापस पर मिशर पिता हो गया था यही वो कारण है कि उसने यहां कहा मैं वो सरशक्ती मान हूँ उसी रूप में जो उससे पहले वो था वो देदारी हुआ था और उसका शरीर जिसमें वो रहा वो एशु कहलाया गया था वो मनुश जिसे हम जानते हैं एशु अब जैसे आप में से वननेस वाले बहुत सारे प्रिये लोग जिनका एशु के नाम वप्तिसमा हुआ है आप गलत हैं आज संसार में सेकडो एशु है लेकिन केवल एक ही प्रभु एशु मसी है वो एक मसी जन्मा था बहुत सारे एशु है, मैं उन में से कई से मिल चुका हूँ, लेकिन एक ही प्रभु एशु मसी है, वो परमिश्वर है और पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा कोई नाम नहीं है, वे शिर्शक है, जो एक नाम पर जाते हैं वे बक्तिस्मा लेते हैं, पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम से पिता एक नाम नहीं है, और पुत्र एक नाम नहीं है, और पवित्र आत्मा एक नाम नहीं है या एक शिर्शक है, जैसे मनश का, या वही है जो पवित्र आत्मा है एक मनुश्य या एक आत्मा पवितर आत्मा तब कहते हैं पिता के नाम में पिता की ओर देखो और तुम्हारे पुत्रों को पुत्रों यहां के मनुश्य को देखो देखा पिता पुत्र और पवितर आत्मा ये एक नाम नहीं है यह एक शिर्चक है जो प्रभू एशु मसी के नाम पर जाता है That's the way the apostolic church baptized in the beginning and I'll ask anybody to produce one text of scripture or one time in history that anybody was ever baptized in the Christian church any other way but in the name of Jesus Christ until the Catholic church was formed and they adopted Father, Son and Holy Ghost for our creed इसी तरीके से आरम में प्रिनितों की कलिशिया ने बप्तिस्मा लिया और मैं किसी से भी पूछूंगा वचन में से एक भी लेख दिखाए या इतियास में का एक भी समय कि किसी व्यक्ति को भी मसी कलिशिया में किसी अन्य तरीके से बप्तिस्मा दिया गया था इश्यू मसी की नाम के अलावा जब तक कैथोलिक कलीसिया नहीं बनी और उन्होंने एक संप्रदाय के लिए पिता, पुत्र और पवित्रा आत्मा को अपना लिया अब अपने किसी इतियास को सामने लाएं, इतियास कारों, जी हाँ, ऐसी कोई बात नहीं है, 304 AD के बाद, 304 एक तिरियक्ता परमिशर के लिए, तिरियक्ता बप्तिस्मा आता है, परमिशर वो पिता, परमिशर वो पुत्र, परमिशर वो पवित्रात्मा ये पागानवाद है इस सब्ता के समाफ्थ होने से पहले मैं इसे किताबों से पढ़ूंगा और आपको बाइबल से दिखाऊंगा हम आज सुबह प्रकाशन पर बात कर रहे हैं और ये साबित कर रहे हैं कि ये कहां से आया है और ये कैसे सामने आने लगा सच्चा ही पर वापस आएं भाई हम अंतने दिन में हैं आप रुके रहना जब तक हम इफिसियो कलीसिया के विशय में नहीं जाते हैं और इसे लोत्किया के साथ जोड़ दें और देखें कि उनके बीच क्या हुआ था आप देखेंगे कि वो चीज धीरे धीरे अंदर बढ़ने लगी लूतर के युग में आया कहा तुमें एक नाम मिला है जिसमें तुम जीते हो लेकिन तुम मरे हुए हो उसी शब्द सर्दिश का अर्थ है मरा हुआ उन्होंने इसे पंदरा सो वर्ष के अंदकार युग में खो दिया उनमें से हरे कलीसिया ने उस समय तक इसे बनाए रखा उसके बाद जब उनके पास 606 में नीशिया परिश्यत थी और तब उन्होंने उस नाम को द्वस्त कर दिया और उनमें से तीन परमेशर को बनाया उसने यहां पर कहा मैं वो हूँ जो था जो है और जो आने वाला है वो सरशक्तिमान निश्चे ही वो धर्ती पर तीन प्रकार के अस्तित्व में था जब धर्ती पर था तो वो धर्ती पर तीन प्रकार का अस्तित्व था वो एक नभी था वो सर्ग में भी था एक याजक और जब वो फिर से धर्ती पर वापिस आएगा तो वो एक राजा होगा नभी याजक और राजा वो जो था जो है और आने वाला है वो जो था एशु था एक भविश वक्ता वो जो अब है एक याजक है आत्मिक वलिदान को कर रहा है एक महा याजक जिसे हमारी दुरबलताओं की भावनाओं के द्वारा चुआ जा सकता है और खुद को प्रगट और साबित कर सकता है कि वह हमारे बीच में है नभी याजक और राजा लेकिन एक परमिश्वर जब वो धरती पर था वो एक नभी था वो वचन विश्वास योग य गवाह बाइबल उसे कुछ देर बाद कहता है एक विश्वास योग य गवाह वो नभी है वो याजक था और जब वो अब याजक है और जब वो आता है तो वो राजा होगा यदि आप वहाँ जाकर प्रकाशित वाकिये 15.3 को पड़ें और प्रकाशित वाकिये 15.3 में देख सकते हैं आईए यहाँ पर जाएंगे और देखेंगे कि यह वह क्या वह राजा होने जा रहा है क्या वह राजा है जब वह आएगा अब हम प्रकाशित वाकिये 15 जाए और तीसरे पड़ में जा रहे हैं और वे परमेशर के दास मुसा का गीत और मिमने का गीत गागा कर कहते थे कि हे सरशक्तिमान प्रभू परमेशर तेरे कारे बड़े और अद्बुत हैं हे युग-युग के राजा तेरी चाल ठीक और सच्छी है वो धरती पर क्या था? नभी लोगों ने कैसे जाना कि वो एक नभी था? उसने मस्या के चिन्न को किया जो एक नभी था ओ प्रभू का नाम धन्य हो वे उससे कैसे चुक गए क्योंकि वे किसी और चीज के लिए देख रहे थे और उसने मस्या के चिन्न किये और उन्होंने इसकी नहीं सुना वो एक नभी था मुसा ने कहा प्रभू परमिश्य तुमारे लिए मुसा एक भविश्वक्ता उठाएगा जो कुछ वह तुमसे कहे उसकी सुनना जो उस भविश्वक्ता की न सुने लोगों में से नाश किया जाएगा वो धर्ती पर नभी था अब इसलिए वो क्या था परमिश्य के वचन का विश्वास योग यगवा आमीन वो प्रकटिकरन में आया हुआ परमिश्य का वचन था संति उन्ना पहला अध्याय आदी में वचन था और वचन परमिश्य के साथ था और वचन परमिश्य था और वचन देजारी हुआ और हमारे बीच में वास वचन परमिश्य के अनंत वचन का सच्चा और विश्वास योग यगवा था वो वचन था परमिश्य का वचन था और वचन होने के नाते वह एक नभी था क्योंकि परमिश्य का वचन उसमें से होकर बहा था उसे केवल यही बात को कहना था मैं खुद अपने आप से कुछ नहीं कर सकता लेकिन जो पिटा मुझे करने के लिए दिखाता है यह मैं नहीं जो काम को करता है लेकिन पिटा जो मुझ में रहता है वो काम को करता है मैं और मेरा पिटा एक है मेरा पिटा मुझ में है इशु ने कहा वो मनुष्य वो भवन परमिश्र के पास बहुत से सिर्शक है योवा, योवाईरे, राफा, मनंशे, ओ बहुत से उसके साथ मिश्रित छुटकारे के नाम है उसके बहुत से सिर्शक हैं, शारुन का गुलाब, सोसंग का फूल, भोर का तारा, पिता, पुत्र, पवितर आत्मा, ये सारे, लेकिन उसका एक मानव जाती का नाम है, परमिश्र का किवल एक ही नाम था और वो था प्रभू एश्व मसी जब वह जन्मा था, मसी, प्रभू, आट दिन बाद, पवितर आत्मा ने उसका नाम एश्व कहकर बुलाया, उसकी मान ने उसका खटना किया था, और उसे एश्व कहकर बुलाया, वह मसी जन्मा था, जैसे मेरा एक ब्रणम जन्म हुआ था, जब मैं जन्मा था, तब मैं एक ब्रणम था, और विलियम नाम को दिया गया, आमीन और वह मसी जन्मा था, वो उद्धार करता, और जब वह आठ दिन का था, तो उसे इश्व का नाम दिया गया, और वह महिमा का परमिश्व था, जो प्रगट बना, सो वह प्रभु एश्व मसी है, प्रभु की मैमा जो मारे बीट प्रगट बनी, ओ, वहाँ वो है, धर्ती पर वो नभी था, मैमा में वो याजक है, आगमन में वो राजा है, ओ, मुझे ये पसंद है, नभी वचन का विश्वास योग ये गवाह, याजक परमिश्व के सामने, अपने स्वेम के लगू के साथ, राजा संतो का राजा, ना ही संसार का राजा, अब वो संतो का राजा है, हमारे पास उन लोगों के उपर धर्ती के राजा है, लेकिन हमारे पास भी एक राजा है, और एक राज्य है, यही कारण है, कि हम अलग वेवार को करते हैं, जैसा कि मैंने पहले कहा था, ज़्यादा समय नहीं हुआ, मेरी पतनी के बारे में, हम यहां इस्टोर पर जा रहे थे, और हमने लगबग एक चमतकार को देखा, यह गर्मियों का समय था, एक इस्तरी, एक पोशाक पहने हुए थी, और मैंने कहा, यह एक अजीब सी बात है, मैंने कहा, यदी मेरे पास मेरा कैमरा होता था, तो मैं इस्तरी की तस्विर लेता, देखा, क्योंकि हम वो पहली इस्तरी थी, जिसे हमने इसकट पहने वे देखा था, आप जानते हैं, एक इस्तरी की तरह कपड़े पहने वे थी, जो सभी इस्तरी के कपड़े होने चाहिए उसने कहा ठीक है ऐसा क्यूं है बिल ये हमारे लोग ऐसे कपड़े पेंटे हैं क्या हमें ये आग्या दी गई है मैंने कहा ये हमारे लोग नहीं है ये परमिशर के लोग है परमिशर के लोगों को पवित्रता की आवशकता है कहा तो ठीक है क्या वे कलीसिया नहीं जाते हैं मैंने का ठीक वहाँ एक महीला है जो यहाँ एक कोई तो कलीसिया में गीत गाने वालों के समू में गाती है अच्छा फिर ऐसा क्यों है मैंने कहा क्योंकि उसे कुछ अलग नहीं सिखाय जाता है यह बिल्कुस सही है यही वो शारेरिक कलीसिया है, हम इस सब्ता इसमें जाएंगे, आत्मी कलीसिया, शारेरिक कलीसिया, वे सभी सीधे वापस माता कलीसिया में लोट रहे हैं, जैसा कि बाइबल में प्रकाशित वाक्य सत्रा में कहा गया है, वे ऐसा करेंगे वे ठीक अभी वापस लोट रहे हैं, वे सारे जैसे वे इस कारे को कर रहे हैं, वे संस्थागत होते जा रहे हैं, ठीक है, हम एक फलाना हैं, हम संस्थागत हैं, हम ये हैं, और हम वो हैं, ऐसा आरम में तो नहीं था कलीशिया से सारी सामर्द को निकालते हुए उसे एक बीशप या पोप पर रखे रहे हैं परमेशर उसकी कलीशिया में हैं उसके लोगों के बीच खुद को प्रकट कर रहा है जन साधारन और हर किसी में से होते हुए अब लेकिन इस दिन में उसने कहा ठीक है हम अमेरिकी नहीं है मैंने कहा नहीं हम यहां रहते हैं लेकिन हम अमेरिकी नहीं है हम मसीही है हमारा राज्य उपर का है और यदि हमारा जीवन उपर से आता है तो हम इसी तरह से कारे करते हैं, क्योंकि हम आते हैं, हमारा जीवन एक पवित्रे स्थान से है यह अलग ही दिखता है, यह अलग कपड़े पैंता है, मैलाओं के सिर पर लंबे बाल होते है और वे अपने चेरे पर प्रसाधन को नहीं लगाती है, और वे छोटे कपड़े नहीं पैंती है वे सकट और लंबे बस्तर और कपड़े पैंती हैं, और उनके लंबे बाल और इद्यादी होते हैं तो ये इसका सभाव है, जो वहाँ उपर से है, वहाँ से हम पर प्रतिविंब होता है वे मनुष्य धूम्रपान नहीं करते, नहीं तंबाकों चबाते, ना जूड बोलते हैं, ना चोरी करते हैं उनकी आत्मय आती हैं, एक पवित्रिस्तान से आती हैं, उन्हें पवित्र कारे करने को लगाती हैं, एक दूसरे को भाईयों के रूप पे पहचान करवाते हैं, अहां ऐसा ही है हम एक राज्य से हैं, और हमारे पास एक राजा है, और वह संतों का राजा है, और संत शब्द वे पवित्र जन शब्द से आया है तब जब एक व्यक्ति को पवित्र किया जाता है, मसी, वो पवित्र आत्मा हिर्दे में चला जाता है, और उनके उपर राजा बनता है, ओ प्रबू, यह हिर्दे में जाना चाहिए जब परमेशर का पवित्र पात्र, मसी, वो राजा, पवित्र आत्मा अंदर जाता है, और वह एक राजा के पास उसका अधिकार होता है, आमीन, और उसका सारा अस्तित्व संतों के राजा के द्वारा राज्य करता है, एक राज्य, धर्ती पर के हर एक राज्य को हिला जिया जाएगा, परमानु शक्ति के द्वारा फाड़ा जाएगा, लेकिन बाइबल कहती है, हमें एक ऐसा राज्य मिला है, जो हिलाए नहीं जा सकता, आमीन, वहाँ पर वो संतों का राज्य है, मैं चाहता हूँ कि आप बाइबल और यहाँ धर्ती पर भी मसी के प्रतिकों और चिन्नों को देखें, पिर्थी पर वो एक नभी था, क्या आभिश्वास करते हो? एक नभी वचन होता है, हम यह जानते हैं, नभी शब्द का अर्थ है, वचन का एक डैविक अनुवादक, देविक बचन लिखा हुआ है, और नभी के पास परमिशर का देविक आत्मा है, जो उसमें है, और आप जानते हैं, पुराने नियम में नभी को परमिशर कहा जाता था, किते लोग यह जानते हैं? एशु ने कहा, यदि उन्होंने उन्हें परमिशर कहा, तो क्या यह आपके नियम में नहीं है, वे हैं कि तुम परमिशर हो, और यदि वे उन्हें परमिशर कहते हैं, तो जिसके पास परमिशर का बचन आता है, वो नभी, तुम कैसे दोश लगाओगे, जब मैं कहता हूँ, कि मैं परमिशर का पुत्र हूँ, क्योंकि उसे परमिशर बुलाए गया था, क्योंकि उसमें परमिशर के बचन यवा यो कहता है, भरा हुआ था, इसलिए नभी शब्द का अर्थ है, उसका अनुवाद मिलावटी नहीं होगा, देखा, यदि परमिशर वो कहता है, यदि तुम्हारे बीट में कोई एक है, जो आत्मिक है, या भविशकता है, तो मैं प्रभू उससे बात करूंगा, वो जो कहता है, वो पूरा होता है, तब उसकी सुने, क्योंकि मैं उसके साथ हूँ, लेकिन यदि यह पूरा नहीं होता है, तो उसकी मत सुनो, मैंने उसे नहीं भेजा है, यही तरीका है, कि आप इसे जानते हैं, और फिर आप देखें, वचन के डैविक अनुवात को कलिस्या के लिए इस अंतिम प्रकाशन के साथ मेल खाना है, वो परमिशर है, सरशक्तिमान, पिर्सी पर वो एक नभी था, वो एक उकाब है, कित्य लोग जानते हैं, कि एक नभी को उकाब माना जाता है, एक उकाब सबसे बलवान पक्षी है, जो हमारे पास है, सबसे शक्ति चाली, उनमें से कुछ के पंक, चोदा फुट तक फैले वे होते हैं, एक छोड से दूसरे छोड तक, वो इतना उचा उठ सकता है, और उठ सकता है, कि यदि कोई दूसरा पक्षी उसके पीछे पीछे जाने की कोशिश करे, तो वो पक्षी फट जाएगा, उसमें से पंक निकल कर गिर जाएंगे, और वो इसलिए क्यों, उकाब विशेश बना हुआ पक्षी है, और ऐसी क्या अच्छी बात है, कि वो उसे उपर उचाई में ले जाती है, क्या वो नहीं जेख सकता, कि वो क्या कर रहा है, जब वो वहां उपर होता है, शिक्रे की आग की बात करते हैं, आपको तो उकाब की आग को देख सकते हैं, यह सही बात है, आज उन में से कुछ शिक्रों के साथ यही बात है, लेकिन मैं आपको बताता हूँ, एक उकाब इतना उपर जाता है, यदि एक शिक्रा उसका पीछा करने की कोशिश करता है, तो वो मर जाएगा, उसका दम गुड जाएगा, वो उन शेतरों में नहीं जा सकता, जहां उकाब जाता है, और फिर उसके पास एक आख है, जिससे वह दूर तक देख सकता है, जब वह वहां उपर जाता है, तो यही कारण है कि परमिश्र अपनी नभीयों को उकाब कहता है, तो वहां उपर जाता है, और वह एक उकाब है, वह बहुत दूर तक देख सकता है और धरती पर मसी एक उकाब था जब वो मरा तो वो एक याजक था जिसने उसे एक मेमना बना दिया क्या यह सही है और जब वो फिर से आता है तो वो राजा होता है सो वो एक सीह होगा आमीन यहुदा के गोत्र का सीह है आमीन वो एक उकाब है एक मेमना और एक सीह है आमीन, पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा, नभी, याजक और राजा वह जो था, जो है और आने वाला है, वह सरशक्तिमान, अलफा और ओमेगा, आदी से लेकर अंत तक अनंत परमिश्वर आप से पूछना चाहता हूँ, आप में से कुछ बहुमुलिक एथोलिक लोग, जो कहते हैं परमिश्वर की अनंत पुत्रता, परमिश्वर, परमिश्वर के साथ एश्वमसी का अनंत पुत्रत आप ऐसे शब्द को कैसे कह सकते हैं, सात्वी कक्षा तक पड़ा लिखा हूँ, लेकिन मैं इससे बहतर जानता हूँ पुत्र शब्द का होना एक शुरुआत को बताता है, तो वह कैसे अनंत हो सकता है, और एक पुत्र हो सकता है, अनंत काल की कोई शुरुआत या अन्त नहीं होता है, इसलिए वह एक पुत्र नहीं हो सकता, एक अनंत पुत्र है, और फिर एक शुरुआत है, क्योंकि अनंत पुत्र जैसी कोई चीज नहीं है, एक पुत्र की शुरुआत थी, इसलिए वह अनंत नहीं हो सकता है, आप देखें वह अनंत परमेशर है ना कि अनंत पुत्र मैमा वो सरशक्तिमान यवा इरे यवा रापा जो शरीर में प्रगट बना उसमें परमेश्वत्व की दे की पनिपूरता वास करती थी और पेंटिकोस के दिन पर जब अगनी का खंबा लोगों के उपर आ गया क्या आपने ध्यान किया इसने खुद को विभाजित किया और अगनी की जीबे उन में से हर एक पर आकर बैठ गई अगनी जीबों की नाई हर एक पर बैठती है परमिशर क्या कर रहा था खुद को कलीसिया के अंदर विभाजित करते हुए हर एक के बीच मेला को देते हुए पुरुशों और उन सभी को देते हुए ये उसकी आत्मा के भागिदार थे उसके कलीसिया के बीच खुद को विभाजित करते हुए साती कैसे एक मनुष आकर और कह सकता है वो पवित्र मनुष वो पोप है पवित्र मनुष वो बीचप है पवित्र मनुष मसी है हमारे अंदर पवित्र आत्मा है आप भला कैसे कह सकते हैं कि आम जंता के पास कहने के लिए कोई शब्द नहीं है आप में से हरेक के पास कहने के लिए कुछ तो है आप में से हरेक के पास करने के लिए कुछ काम है आप में से हरेक को एक संदेश को लेकर आगे जाना है महिमा पवित्रा आत्मा ने पेंटिकॉस के दिन खुद को विभाजित कर लिया परमिशर स्वाम को विभाजित करता है उस दिन तुम जानोगे कि मैं पिटा में हूँ पिटा मुझ में मैं तुम में और तुम मुझ में उस दिन पवित्रा आत्मा पूरी तुरह से सब में सभी में से होते हुए आमीन वहाँ है वो पवित्रा आत्मा के पास कई भी बढ़ने का एक अधिकार होता है वो जहां कई भी जाना चाहता है जिस किसी पर भी वो चाहता है आपको उस बात को नहीं लेना है कोई बिशप या कोई याजक कहता है किवल वही हमारा एक मात्र याजक है सही है एक महा याजक है अब नभी याजक और राजा है अब और एशुमसी की ओर से जो विश्वास योगिय, शाक्षी और मरेहों में से जी उटने वालों में पही लोटा हम इसमें जाएंगे और पिर्ती की राजाओ का हाकीम है, तुम्हें अनुगर और शांती मिलती रहे, जो हमसे प्रेम रखता है और जिसने अपने लहों के द्वारा हमें पापों से धोया है वहां पर वो शब्द धोया गया, असल में युनानी में इसका अर्थ है छुडा लेना, उसने हमें यहां से छुडा लिया, हम अपने पाप के द्वारा धर्ती से बंदे हुए थे, हम देख नहीं सकते थे, सुनने सकते थे, सरक की कोई धारना या कुछ भी नहीं था, लेकि मैं एक समय कहानी को पढ़ रहा था, जो ठीक यहां पर सही बैठ सकती है, एक किसान ने एक कवे को पकड़ा और उसने उसे बांद दिया, और उसने कहा मैं दूसरे कवों को सबक सिखाऊंगा सो उसने उस पुराने कवे को लिया और एक पैर से एक रस्ती के साथ बांद दिया, और उस बेचारी पुरानी सी चीज़ को बुखा मरने के लिए छोड़ दिया, वह बहुत ही कमजोर था, वह मुश्किल से यहां मां गुम सकता था ऐसा ही है, इन में से कुछ संगठनों और कलिसिया उन्हें लोगों को बांद दिया है, बस नहीं जा सकते हो, तो बस तुम इतना ही दूर जा सकते हो, अद्बुत कारे के दिन बीद गये हैं, जी हां, आप बस बने हुए हो, बस ऐसा ही है पवितरा आत्मा जैसे कोई चीज नहीं है, वो अन्य भाशा में नहीं बोलता है, जैसे वो बोला करता था, वो परमिशर है, वो बस कल, आज और जुगाने जुग एक सा है इबरानियों 13.8, सारे कलिसियाओं में रहते हुए, हम इसे सुबह को लेने के बाद इस बात पर जाएंगे, समझे? वो परमिशर है, जो हर कलिसिया के युग में रहता है, वो हर कलिसिया के युग में रहेगा, और उसके लोगों में रहेगा, अनंत काल के लिए, क्योंकि अब हमारे पास है, हमारे अंदर है, जो अनंत जीवन है सो इस संप्रदाय ने उसे बांध दिया था देखो ठीक है अगपूत कारे करने के दिन बीद गए है डेविक चंगाई जैसे कोई चीज नहीं है बेचारा पुराना कवा साथी बेडी से बंदा हुआ है इतना तक कि वह इतना बेचारा बन गया था कि वह मुश्किल से चल सकता था और एक दिन वहाँ पर एक भला मनुश्य आया और उसने कहा तुम जानते हो वह पुराना बेचारा कवा मुझे उसके लिए बहुत दुख है आखिरकार वह अपने दाने को खाते आ रहा है लेकिन केवल वही एक मात्र जरिया है जिससे वह जिवित रहता है उसके पास खाने के लिए कुछ होना है और अभी दाने को खा रहा था तो यदि तब उसे उसके लिए लिया और अपने चाकू को निकालकर और पुराने कोवे की रसी को काटकर आजात कर दिया और आप जानते हैं, यहां दूसरे कवे आते हैं, कहते हैं, आओ, जानी कवे, आओ, दक्षिर की ओर चले, ठंड का मौसम आ रहा है, क्या आप जानते हैं? वह कवा बस उतनी दूर तक जाएगा, जिता वो वहां तक जा सकता है, उसने कहा, मैं ऐसा नहीं कर सकता, यह नहीं होता है, यह इस दिन में हमारे लिए नहीं हैं, हम बस ऐसा नहीं कर सकते। यह समय तक बंदा रहा, यहां तक उसे लगता है, कि वह अभी भी बंदा हुआ है, समझें? और इसी तरह बहुत से लोगों के साथ है, आप संसा और संप्रदा के साथ बंदे हुए हैं, जो वहां पहले की पुरानी माता वैश्य से हैं, आपको बता रहे हैं, कि एश्यु मसी एक जैसा नहीं है. और चंगाई जैसी कोई चीज नहीं है, फवितरा आत्मा का कोई बप्तिस्मा नहीं है, ऐसी कोई भी विशेवस्तू नहीं है, आपको ये सब बताने की कोशिश करते हैं, आप इतने लंबे समय तक बंदे रहें, इतना तक आप अभी भी ये सोचते हैं, कि आप बंदे वो भला मनुष्य, मसी उसने अपना लहु दिया, कि वह हमें धो सके और हमें हमारे पाप से छुड़ा सके, पाप क्या है, मैं किसी से पूछूँगा कि बताए, पाप क्या है, पाप अविश्वास है, ये सई बात है, जो विश्वास करता है, उस पर दंड की आगया नहीं होती, और आपका पाप ही, आपके एक मातर ऐसी चीज है, जो आपको आजाद होने से रोके रखती है, ये इसलिए है, क्योंकि परमिश्वास ने आपको आपके अविश्वास से आजाद कर दिया है, लेकिन आप संप्रदाय से इत्ते बंदे हुए हैं, इत्ता तक कि आप अब भी सोचते हैं, कि आप बंदे हुए है, बस बूखा मरने के लिए, देखो, यहाँ वाँ बंदन में बंदे हुए, मैं पैस्पिडेरियन हूँ, मैं मैं मैथोडिस्ट हूँ, मैं बेप्टिस्ट हूँ, वे मुझे कहते हैं, मैं चर्च अव क्राइस्ट हैं, ऐसी कोई चीज नहीं है, तुम बेचारे बुखे कहवे, तुम आज सुबह क्यों नहीं आ जाते, तुम दूर क्यों नहीं उड़ जाते, हाललुया, एक भोर के पंखो के साथ उठो, और अपने धर्मिक्ता के सूर्य की ओर, दूर उड़ जाओ, अपने पंखों में, चंगाई के साथ, आमीन, ऐसा ही है, ऐसा ही है भाईयो बेहनों, ओ, उसने कहा, पुत्र जिसे आजाद करता है, वह सच मुछ में आजाद है, जीहां शरीमान, तो ठीक है, मेरा पास्टर, इस विशे में कुछ नहीं, बाईयबल ने कहा, आप आजाद है, ये सई है, तुम आजाद हो, मेरी कलिसिया, तो ठीक है, आजाद हो जाएं, हमें धोया गया है, और हमारे संप्रदाय से चुड़ाया है, उसके अपने लवू में, और हमें आजाद किया है, तो हम अपने आप के लिए सोच सकते हैं, और अपने आप के लिए सोच सकते हैं, और अपने आप के लिए कर सकते हैं, अपने आप के लिए बात कर सकते हैं, और अपने आप के लिए कारे कर सकते हैं, तो ठीक है यदि मैं बापस जाकर और पास्टर से कहूं कि मुझे फिर से बक्तिसमा लेना था तो वह कहेगा इसके बारे में क्या तुम आजजाद हो यह एक प्रकाशन है आप जानते हैं तो ठीक है तुम आजजाद हो यदि आप पर इस तरह से कुछ नमक डालने की तरह छिड़काओ किया जाता है पिता पुतर और पवितर आत्मा की नाम पर तो आज सुबह यहां उसमें पानी के साथ कुंड तयार है समझे जीहां शरीमान यह बक्तिसमा सही नहीं है सो अब आप और बंदेवे नहीं हैं आप आजाद हैं लेकिन हो सकता है आप यह नहीं जानते हैं लेकिन आज सुबह आपको बता दूँ बाइबल ने कहा उसने हमें हमारे पापों से हमारे अविश्वास से छुड़ाया है जिससे हम इश्यमसी के प्रकाशन को पा सकें दूर चले जाओ तुम आजाद हो इसके बारे में किसी भी कलिस्या का क्या कहना है उसे ले लो यहां वो इसका प्रकाशन प्रकट कर रहा है कि वह कौन है मैं हमेशा ही सोचता था कि परमेशर पिता की लंबी सफेद डाड़ी सफेद बाल थे और पुत्र एक मध्यवर के उमर का मनुष्य था और पवितर आत्मा शुप्रतिक का नड़का था भाई यह पागानवाद मुर्थी पूजक है यदि आप तीन परमेशरों में विश्व वो सबसे पहली आगया पहली आगया क्या है यह सुनो हे इसराइल मैं प्रभूप तुम्हारा परमेशर एक परमेशर हूं बस ऐसा ही है वो एक परमेशर है ना ही तीन परमेशर वो तीन कारे इस्तानों में रहा तीन इस्तानों पर कारे किया वो नभी याजक और राजा है वो अवकाप मेविना और सी है वो सोसन का फूल है शारून का गुलाब, सोसन का फूल और भोर का तारा, दाउद के बीज और वन्ष है वो एसे लेकर जड़ है वो पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा है वो वो सब है लेकिन वो एक है वो एक परमेशर है वो उसके सिर्चक है जो उसके लिए है लेकिन एक परमेशर है कभी भी, कोई भी, बाइबल का कोई भी पन्ना और नहीं इतियास में ऐसा हुआ जब तक कि कैथोली कलीसया ने आकर पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम से डुबा कर बप्तिस्मा को नहीं दे लिया यजि आप मुझे पन्ने से या कहीं से भी दिखाते हैं, तो आप इसे लिख कर इसे आज रात मेरे पास रख दें, और मैं कलीसया से निकल कर चला जाऊंगा, कहते हुए मैं धोंगी हूँ, मैंने लोगों को गलस दिखाया है यदि आप मुझे वचन में से एक लेक भी दिखा सकते हैं, या मेरे पास एक भी इतियास को लेकर आएं, सच्चा इतियास लाएं, जो मुझे यह दिखाएगा, कि जहां लोगों ने कभी बाइबल में पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर बप्तिस्मा लिया था या मेरे पास एक वचन, या इतियास की एक किताब को लाएं, एक पन्ना, इतियास में का एक हवाला, जहां किसी को भी, कभी भी, पिता, पुत्र, पवित्र आत्मा के नाम पर बप्तिस्मा दिया गया था, कैथो लिक कलीसिया की नीसिन परिश्यत आने तक, आएं, इसे मेरे पास लाएं, और मैं अपनी पीट पर एक चिन्न को लगाऊंगा, और जेफरसन विले पर से चलूँगा, और आप मेरे पीछे, एक भोपू को बजाना, मैं वहां लिखूंगा, एक जूटा भविश्वक्ता, जो लोगों को गुमरा कर रहा है, और पास्टर, यदि आप आज सुबह यहां पर हैं, तो आप ऐसा करें, आप मुझे आपके लिए वैसा ही करने दें, समझें, आकर मुझे दिखाएं, लेकिन आप डरते हो, अब यह क्या है, यह प्रकाशन है, यह प्रकाशन है, और यह पवित्रा आत्मा है, मसी, जो कलिसियाओं को अपना संदेश भेज रहा है, इसे सुने, इसे सुने, यही है, जो बाइबल सिखाती है, यह कहां पर आया था, यदि आप अब गुसा नहीं है, तो जाकर पूरे सप्ता भर, आप नीसिया परिशत को पढ़े, हिसलॉप की, टू बैबिलोन को पढ़े, जाकर अब जोसिफस का इतियास ठीक है, लेकिन उसने केवल मसी के एक ही अंतरे को लिखा है, कहा, इशू नाम का एक व्यक्ति था, जो यहां वाँ जाकर लोगों को चंगा करता था, और वह मर गया, नहीं, नहीं, पिला तो उसने उसे मार डाला, और या हेरदिस, या उसे म और तब चेलो ने जाकर उसके शरीर को चुरा लिया, और उसे छिपा दिया, और फिर रोज रात को वे जाते, और उसमें से एक टुकड़ा काटकर इसे खाते हैं, कहा, वे नर्भक्षी थे, तो वे प्रभू को ले रहते, आप देखें, शारेरिक दिमाग, जोसफस कोई भ लेकिन फॉक्स बुक आप मार्टियस इस किताब को ले, वहाँ एक अच्छा प्रमान है, फॉक्स बुक आप मार्टियस, कित्तो ने कभी से पढ़ा है, निच्चे ही, पेमर्स की अर्ली एजिस, या हिसलोप्स की टू बेबिलोन, या कुछ बड़े प्रमान, या वो हमारे पास जो सबसे बड़ा है, वो है नीसिया परिशित, पूर्व नीसिया परिशित, और नीसिया परिशित, और आप वहाँ ढूंडें, जिसका कभी उलेक नहीं किया गया, ना ही कोई विक्ती का, पवित्र बचनों को लें और देखें कि क्या बाइबल में कभी किसी ने बगतिसमा लिया था, उन सिर्शकों का उप्योग करते हुए, पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम से, यह तीन परमिशर को दर्शाता है, यह तो एक पागान के समारों के लिए है, और कैथोलिक वाद, दुनिया भर में, मसियत का एक पागान रूप होने के अलावा और कुछ नहीं है, और कैथोलिक कलीसिया से मार्टिन लूथर, जॉन वेसली, बैप्टिस, पैस्पिटेरियन और इत्या दिया आए, लेकिन अनतिन दिनों में, वहाँ एक द्वार को रखा गया था, जिसने सत्य को वापस खोल दिया, जो कि बाइवल ने ऐसा कहा, और महान नभी जो अंतिन दिनों में धर्ती पर आने वाले थे, और हम विश्वास करते हैं, कि वहाँ आ रहा है, देखना और उसके पास एक कलीसिया होगी, अभी हम इसे देखेंगे, अब याद रखें, यह प्रकाशन है, आप इसमें से नहीं निकाल सकते, अब क्या ही चुनोती है, बाइबल में एक व्यक्ति को ढूंडें, एक भी इस्तान पर उन्होंने कभी भी किसी को भी पिता, पुत्र पवित्र आत्मा के नाम से बप्तिस्मा दिया हो, या कभी किसी पर छिड़काओं किया हो, उनके पापों के शमा के लिए इसे बाइबल में ढूंडें, उन्होंने कभी भी नहीं किया और हर एक व्यक्ती कोई फरक नहीं पड़ता कि उन्हें किस तरख का बबतिस्मा दिया गया था उन्हें आना था और फिर से बबतिस्मा लेना था एश्यो मस्य के नाम में पवित्रा आत्मा को पाने के लिए प्रिडितों के काम 19 पॉलूस एफिसुस के उपरी तट से होकर गुजरा वो वहां कुछ चेलों से मिलता है उसने कहा चेले उनकी एक बड़ी सबा हो रही थी वे अपुलोस नामक एक व्यक्ति का अनुसरन कर रहे थे जो एक परिवर्तित व्यवस्थापक था एक बैप्टिस जो यूनना देने वाले पर विश्वास करता था और बचनों के द्वारा साबित कर रहा था कि एशु ही वो मसी था पॉलोस वहां से गुजरा और एक इला और प्रिस्किला को देखा वचन के अठरवाई अध्याय में और फिर उसने वहां जाकर एक इला और प्रिस्किला के साथ रात्री भुज किया या ऐसा ही कुछ और उन्होंने उसे इस मानपूरुश के बारें बताया वे उससे सुनने लिए गए उसने उस रात को उसको सुना उसने कहा वो बिलकुल सही है यह बिलकुल अच्छी बात है यह अच्छा है लेकिन कहा क्या तुमने विश्वास करते समय पवित्र आत्म पाया तो वहाँ पहले के बिचारे वेप्टिस्तों के बारे में क्या है जो विश्वास करते हैं कि जब आप विश्वास करते हैं तो आप पवित्रा आत्मों को पाते हैं उसने कहा क्या तुमने विश्वास करते समें पवितर आत्मा पाया किसी ने कहा उसमें ऐसा नहीं लिखा था मैं इसे चुनोती देता हूं मेरे पास यहां पर प्रामानिक युनानी है इबरानी भी है बाइबल युनानी में कहती है और दोनों में इबरानी और अरबिक में भी उन सारे तीनों में मैंने उन्हें ठीक यहां पर रखा है कहता है कि क्या तुमने विश्वास करते समें पवितर आत्मा पाया यह सही है क्या तुमने विश्वास करते समें पवितर आत्मा पाया अब उसने कहा हम नहीं जानते कि कोई पवित्रा आत्मा है या नहीं फिर उसने कहा तुमने किस का बप्तिस्मा लिया था उन्होंने कहा हम पहले से ही उस मनुष्य के द्वारा बप्तिस्मा ले चुके हैं जिसने प्रभु एशुमसी का बप्तिस्मा किया था हमने योणना के बप्तिस्मे के निमित बप्तिस्मा लिया शायद पानी का वही कुंड वही मनुश्य पॉलस ने कहा ये काम नहीं करेगा उसने केवल पच्चाताप के निवित बफ्तिस्मा लिया पापों की शमा के लिए नहीं अब आप में से कुछ वन्नेस के लोग यहां के लोग आकर और गलत बफ्तिस्मा को लेते हैं आप उद्धार के लिए उस बफ्तिस्मा को लेते हैं पानी एक मनुश्य को नहीं बचाता है या तो लहू है पच्चाताप है नहीं बफ्तिस्मा के जरिये से फिर से उत्पन करना नहीं शिरिमान फिर से उत्पन करना आत्मा के द्वारा आता है बफ्तिस्मा तो एक बारी रूप से व्यक्त करना है जो फिर से उत्पन के अंदरूनी कारे का है जिसे किया गया है समझें तो ठीक है, ध्यान दे, उसने कहा, क्या तुमने विश्वास करते समय पवितर आत्मा पाया? उन्होंने कहा, उसने कहा, हमने जानते की कोई पवितर आत्मा है या नहीं, उसने कहा, तुम्हारा बप्तिस्मा कैसे हुआ? कहा, हमने योणना के निमित बप्तिस्मा लिया, उन्होंने कहा, योणना ने वास्ताव में पच्चाताब करने के निमित बप्तिस्मा लिया, पच्चाताब के लिए, ये कहते हुए, कि तुम्हे उस पर विश्वास करना चाहिए, वो मेमना, उस बलिदान को आना था, प्रब और जब उन्होंने ये सुना तो उन्होंने एशु मसी के नाम पर फिर से बप्तिस्मा लिया था और पॉलुस ने उन पर हात रखा और उन्होंने पवितर आत्मा को पाया और अन्य जुबान में बात की और भविश्वानी को किया मुझे बताएं कि ये वचन नहीं है और मुझे कहीं से भी दिखाएं कि किसी को भी ने नियम में किसी अन्य तरीके से बप्तिस्मा दिया गया था प्रभू इशु मसी की नाम के अलावा मुझे दिखाएं संथ अगबस और बोस से वहाँ पर दूसरे थे जिन्होंने वहाँ आगे बप्तिस्मा लिया था नीसिया परिशक के समय तक और उनमें से हर एक जनμε ए एशु मसी के नाम में बप्तिस्मा लिया लेकिन जब नीसिया परिशक आया तो उनके पास तीन परमिशर होने थे उन्होंने पारुस को लिया या जूपिटर को नीचे ले आए और पॉलुस को उपर रख दिया उन्होंने वीनस को नीचे लिया और मर्यम को उपर रख दिया उनके पास सभी प्रकार के परमिशर थे सभी प्रकार के संत और अन्ने सभी चीजे थी और एक त्रियक्ता के बफ्टिसमे को लिया और प्रोटेस्टंडों को इसे सिखाया और वे अभी भी इसे निगल रहे हैं लेकिन अब संध्या का उज्याला आ गया है नभी ने कहा ये संध्या के समय में उज्याला होगा ये संध्या के समय उज्याला होगा महिमा का मार्क तुम निच्चे ही पाओगे जल के पत में यही आज का उज्याला है इश्यो के बव मुले नाम में दफन हुआ जवान और बुडे अपने सारे पापों का पच्चताब करे पवित्र आत्मा निच्चे ही प्रविश करेगा संद्या का उज्याला आ गया है यह सच है कि परमिशर और मसी एक है आप इसे विश्वास करते हैं पत्रस ने कहा पेंटिकोस के दिन पर यह जान लो कि तुम जो इसरेल के घराने हो कि परमिशर ने उसी इश्व को बनाया जिसे तुमने क्रूस पर चड़ाया प्रभू और मसी दोनों दूसरे अध्याय का सोल वापत जी हां परमिशर ने उसी इश्व को बनाया जिसे तुमने क्रूस पर चड़ाया प्रभू और मसी दोनों इस्राइल के सारे घरानों निश्चे ही तू जान ले ज्यादा समय नहीं हुआ एक यहुदी से बात की यहां उपर डाउत के घर पर उसने कहा तुम अन्य जाती हो परमिशर को तीन भागों में काट कर और एक यहुदी को नहीं दिख सकते हो हम इससे बैतर जानते हैं मैंने का बस यही है रभी हम परमिशर को तीन भागों में नहीं काटते मैंने कहा आप नभी। पर विश्वास करते हो? उसने कहा निच्छी दुरूब से मैंने कहा क्या आप यशाय है, नो छे पर विश्वास करते हो? उसने कहा जी हां, मैंने कहा नभी किसके लीए बोर रहा था? मसीह मैंने कहा मसीह का परमिशर से क्या सम्मंद होगा उसने कहा वह परमिशर होगा मैंने कहा यह सही बात है आमीन देखे आप वहीं पर हैं देखे आप उसे तीन भागों में नहीं काट सकते यदी आप जो यहां मिशनरी हैं उन में से एक यहां यहोदियों के पास जा रहे हैं मैं सोचता हूँ वो मनुश यहां पर बैठा हुआ है आप कभी भी योदी को पिता पुत्र और पवित्र आत्मा देने की कोशिश ना करें वो आपको तुरंत ही बताएगा वो जानता है यह कहां से आया है नीशियन परिशत से वो इसे नहीं सुनेगा लेकिन आप उसे देखने दें कि परमिशर देहदारी कहां हुआ था और वो वहां पर एक मात्र परमिशर है परमिशर मनुश की रूप में देहदारी हुआ और हमारे बीच रहा था हमें पवित्र करने के लिए उठा लिया गया जिससे वो खुद पवित्र आत्मा के रूप में आ सके परमिशर पिता पवित्र आत्मा एक ही व्यक्ती है बाइबन ने कहा एश्यू मसी की वंशावाली में मती के पहले अढ्याए में इसने कहा अबराहम से इजहाग उत्पन हुआ इजहाग से याकुब उत्पन हुआ और आगे कहा और फिर मुझे इससे पढ़ने दे और उसके बाद अब आप जान जाओगे कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ मती पहला ज्याए और हम अब अठरा पल्ग पर आरम करते हैं अब एशु मसी का जनम इस प्रकार से हुआ कि जब उसकी माता मरियम की मंगनी यूसुप के साथ हो गई तो उनके इखटे होने से पहले से वो पवित्र आत्मा की योर से गर्बटी पाई गई पिटा वो परमिशर क्या यह इस तरह से पढ़ा जाता है वो एक बालक किसका पाया गया था मैंने सोचा था कि परमिशर वो पिटा उसका पिटा था तब परमिशर पिटा और पवित्र आत्मा एक ही आत्मा है या उसके दो पिटा थे सो इसके पती यूसुप ने जो धर्मी था ना ही इच्छा से और उसे बदनाम करना नी चाहता था उसे चुपके से त्या करने की मनसा की लेकिन जब वह इन बातों के सोच ही में था तो प्रभु का स्वर्धूत उसे स्वप्न में दिखाई दे कर कहने लगा ए यूसुप दाउत की संतान तो अपनी पतनी मर्यम को अपने या ले आने से मड़ डर क्योंकि जो उसके गर्ब में है वह परमिशर वो पिटा पवित्र आत्मा तब एशुमसी का पिटा कौन था पवित्र आत्मा तो तुम में क्या है तो ठीक है यही परमिशर है वो पिटा भी है क्या नहीं है बिलकुल वो पुत्र जनेगी और तो उसका नाम एशु रखना यहां वो परमिशर पिता है यहां परमिशर वो पवित्र आत्मा है और यहां परमिशर पुत्र है देखो यह तो तीन परमिशर है बैबल ऐसा नहीं कहती है इस दो को एक ही होना है यहां तो उसके दो पिता है समझे उसके दो पिता नहीं हो सकते हैं आप ये जानते हैं अब वो पुत्र जनेगी और तुसका नाम एशु रखना क्योंकि वो अपने लोगों का उनके पापों से उधार करेगा अब ये सब कुछ इसलिए हुआ कि जो वचन प्रभू ने भविशुक्ता के द्वारा कहा था वो पूरा हो देखो एक वारी गर्बती होगी और एक पुत्र जनेगी और उसका नाम इमानियुल रखा जाएगा जिसका अर्थ ये है परमिश्यर हमारे साथ ये मती का पहला आध्याय है मती 28-19 जहां एशु ने कहा जाकर पिटा पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम में बप्तिस्मा दो पिटा पुत्र और पवित्र आत्मा का नाम क्या है एशु मसी बिलकुल आप एक प्रेम कहानी को पढ़ते हैं जो कहती है जौन और मेरी उसके बाद हमेशा खुश रहते थे जौन और मेरी कौन है कहानी के पहले भाग पर जाकर और पता करें यजी ऐसी कोई चीज नहीं है कोई नाम नहीं है पिटा पुत्र या पवित्र आत्मा तो कौन है ये किसका अब नाम है वापस जाकर कहानी के पहले भाग पर और देखें ये किसके बारे में बोल रहा था पेंटीकोस के दिन पत्रस ने कहा तुम में से हर एक पच्छा ताप करो और पापो की शमा के लिए एश्यू मसी के नाम में बप्जिस्ट मालो उसके पास प्रकाशन था योना के पास प्रकाशन था इश्यू वो प्रकाशन था उसने खुद को ठीक यहां वचन में प्रस्तूत किया मैं वो हूँ जो था जो है और आने वाला है वो सर्शक्ति मान तो ठीक है अब सात्य पत को देखेंगे अब जल्दी से क्योंकि हमें जल्दी से निकलना है बस जितना जल्दी हम कर सकते हैं वो सर्शक्ति मान परा मैमा और पराकरम युगान युग रहे आमीन और हमें एक राज्य और अपने पिटा परमेशर के लिए याजग भी बना दिया उसी की मैमा और पराकरम युगान युग रहे आमीन इस प्रकाशन को देखें ये कैसे प्रकट हुआ कैसे परमेशर पुरुश अपने सिर को खरोसते हैं और अपने बालों को नोستे हैं और इतियादी ये पता लगाने की कोशिश करते हैं कि पिता पुत्र पवीत्रा आत्मा क्या है एक में तीन को बनाते हैं अपने बालों को न नोचें और न अपने सिर को खरोचें केवल उपर देखें प्रकाशन उपर से आता है और यह सई बात है वो प्रकट करेगा यह कोई पिता पुत्र और पवित्र आत्मा नहीं है यह तो तीन कारे करने के स्थान है जिसमें एक परमिशर रहता है यह कारे करने के स्थान में था वो आत्मा स्वेम से क्योंकि मनुश जाती अपने इस तर से नीचे गिर रही है तब उसने खुद के लिए एक शरीर को बनाया उसमें रहा अपने खुद के लहु का उत्पादन करने के लिए ना ही यौन संबन के द्वारा जैसे कि यह अदन के बगीचे में था लेकिन एक रचनात्मक शरीर का उत्पादन किया था और उस कुवारी से जन में दे के जरिये से उसने एक ऐसा लहु दिया जिसने हमें पवित रखिया और हमें हमारे अविश्वास से आजात कर दिया ताकि उस पर विश्वास करें तब हम ऐसा करते हैं हम उसे अपने हिर्दय में ग्रहन करते हैं यही हम में परमिश्वर होता है परमिश्वर पिता पुत्र और पवितरात्मा समझे बिलकुल जैसे नभी याजक और राजा यह बिलकुल उसी तरह ही बात है तो ठीक है अब सात्वा पद ये गोशना है ये गोशना है देखो वो बादलों के साथ आने वाला है और हर एक आख उसे देखेगी वरन जिनोंने उसे बेजा था वे भी उसे देखेंगे और पिर्ती के सारे कुल उसके कारण चाती पिटेंगे ओ हमारे पास किता समय है ये वह सुन्दर है क्या आप कुछ और समय दे बीस मिनट का समय दे सकते हैं क्या आप दे सकते हैं तो ठीक है अब फिर कल आज रात को हम बाकी को पत्मुस के पत्रस में जानने की कोशिश करेंगे आज रात को आज हम घोशना पर समाप्त करेंगे ओ, क्या आपको अच्छा मैसुस हो रहा है आप इस पुरानी बाइबल से प्रेम करते हैं यह प्रकाशन है क्या यह क्या है परमिश्र इस किताब में उतर कराता है और परदे को हटाता है कहता है वहाँ है वो नभी, याजक, राजा, पिटा, पुत्र, पवित्रात्मा वह था, वो है, और आने वाला है यह सारी चीजें, यह परमिश्र है अब आएए परदे को हटाएं बस कुछ मिंटों के लिए परमिश्र हमारी सहाथा करे हमारी आखों से परदे को उठाएं और देखो, वो बादलों के साथ आता है अब वो कैसे आ रहा है बादल के साथ, किस प्रकार का बादल मिंआ के बादल इन में एक भी गरजने वाला बादल नहीं ना बारिश का बादल, लेकिन मिंआ के बादल आप देखेंगे कि किस तरह का बादल जिसे वो ओड़े हुए था जब पत्रस और उन लोगों ने रुपांतर के पहाड पर उसके दर्शन को देखा एक बादल उस पर छाय किये हुए था उसके वस्तर उज्वल हो गए वह एक बादल को ओड़े हुए था जो परमिशर की सामर्थ है ओ हम यहां उन कलीसिया युगों पर जाएंगे मैं आपको बता रहा हूँ यह बस इसे सोचने पर मेरे सबसे अंदरुनी भाग में जागुर्टा आ जाती है जो उसका आगमन मैं इस दिन को देखता हूँ कि हम जिसमें रह रहे हैं जहां कुछ भी नहीं बचा है कोई आशा नहीं बची है सिवाए उसके आगमन के अब हम जल्दी से इसे ले लेंगे अब याद रखना हर आख उसे देखेगी अब तब यह रैप्चर नहीं था क्या था देखा रैप्चर नहीं था यह रैप्चर नहीं था यह किस के लिए बोल रहा था उसके दूसरे आगमन के लिए वरन जिनोंने उसे बेंदा था वे भी उसे देखेंगे और पिर्थी के सारे कुल उसके कारण चाती पिटेंगे अब हम वापस जाकर और कुछ इतियास को देखेंगे आएए हम जकरिया में वापस जाएंगे और जकरिया का बारवा अध्या लेंगे जकरिया तो ठीक है और प्रभू को प्रती दिन कलिस्या में जोड़ता है जैसे की बचा लिये जाएं एश्यू मसी के एक अच्छे प्रकाशन के लिए हम कित्ते धन्यवादित हैं क्या आप उसके लिए खुश नहीं हैं अब हम इसमें जाएंगे जो किताब के रूप में है जित्ता जल्दी संबह हो सकता है इसे करेंगे लोगों के लिए और उसके बाद आपके पास ये किताब हो सकती है इस किताब को आपके अपने कमरे की शांती में पर सकते हैं और इतिया जी और इसका अपने आप से अध्यन कर सकते हैं तो ठीक है जकरया वो जकरया अब जकरया का बारवा अध्याय और हम चाहते हैं अब इसे वास्तव में प्रात्ना पूर्वक लें और मैं ऐसे परमिश्यर की महिमा के लिए लेना चाहता हूं अब जकरिया बारा आईए नवे पत पर आरम करते हैं अब ध्यान से सुनना वो आग्मन के लिए बोल रहा है जकरिया बारा और हम नवे पत पर आरम करेंगे और उस समय पर होगा जकरिया भविश्वानी कर रहा है मसी के आग्मन से 487 वर्ष पहले और उस समय मैं उन सब जातियों को नाश करने का यत्न करूंगा जो यरुशलम पर चड़ाई करेंगी इसे सोचें और मैं दाओत के घराने और यरुशलम के निवासियों पर अपना अनुगर करने वाली और प्रात्न सिखाने वाली आत्मा उढेलूंगा तब बे मुझे ताकेंगे अर्थात जिसे उन्होंने बेजा है अब सूसमाचार कब यहुदियों के पास रापस लोटता है जब अन्य जातियों के दिन समाप्त हो जाते हैं सूसमाचार तयार है यहुदियों के पास जाने के लिए ओ मैं कर सकता यदि मैं बस आगे होने वाली बातों को आपको थोड़ा कुछ बता सकता था जो कि ठीक यहां होने पर है देखिए ठीक इस दिन में आप समझे यह होना टै है हम इसे कलीसिया युग में लेंगे और यह महान बात जो घटित होने के लिए तै है जो परकाशे त्वाक के ग्यारा तक ले जाएगी और उन दो नभीयों को उठाएगी एलिया और मुसा जो यहुदियों के लिए फिर से वापस जा रहे है हम इसके लिए तैयार है हर एक चीज कर्म में रखी हुई है बस तैयार है यह अंजातिριों का संदेश जैसा कि यहुदियों ने इसे अंजातिर के लिए लाया अँजाति इसे पिर से ठीक यहुदियों के पास वापस ले जाएंगे और रैप्चर हो जाएगा अब याद रखना, यह यहाँ पर आता है, मासंकट के बाद, कलिस्या मासंकट में से होकर नहीं जाती है, हम यह जानते हैं, बाइबल ऐसा कहती है, देखा तो ठीक है, अब वो इस्राइल के घराने पर उंडेल देगा, क्या, उसी पवित्रात्मा को, अन्ने जाती कलिस्या के चले जाने के बाद, तब वे मुझे ताकेंगे अर्थात, जिसे उन्होंने बेंजा है, और उसके लिए ऐसे रोएंगे, जैसे एकलोते पुत्र के रोते पीटते हैं, और ऐसा भारी शोक करेंगे, जैसा पईलोटे के लिए करते हैं, उस समय यरुशलम में इतना रोना पिटना होगा, जैसे मगिदोन की तराई में, हदिमोन में हुआ था, और सारे देश में विलाप होगा, हर एक परिवार में अलग-अलग, अर्थात, दाउत के घराने का परिवार अलग, और उनकी इस्तिरियां अलग, नातान के घराने का परिवार अलग, और उनकी इस्तिरियां अलग, जब वे देखेंगे क्या होगा, क्या बात जगह लेगी, जब वो महिमा के बादलों में आएगा, उसकी दूसरी उपस्तिती में, और जब उन यहुदियों ने, जो उन्हें छेदा है आप जानते हैं, एक और वचन कहता है, कि वे उनसे पूछेंगे, उसे ये घाव कहां से मिले, उसने कहा, मेरे मित्र के घराने में और ना ही किबल, यह यहुदियों के लिए एक शोक पूर समय होगा, जिन्होंने उसे मसिया के रूप में अस्विकार कर दिया, लेकिन यह उनके लिए एक शोक पूर समय होगा, उन अन्हे जातियों के लिए, जो यहां पीछे बचे हुए हैं, जिन्होंने उसे इस दिन पर अपने मस्या के रूप में अस्विकार कर दिया है वे विलाब करेंगे और रोते रहेंगे सोई हुई कवारी विलाब करेगी यही वो कलिसिया है जिसने उसके उज्याले में तेल लेने से अस्विकार कर दिया था वहां दस कुवारिया निकल पड़ी सारे अच्छे लोग थे लेकिन उनमें से पांच के दियों में तेल था दूसरे पांच अच्छे लोग थे लेकिन वे अपने दियों में तेल लेने में असफल रहे और उन्हें बाहर अंदकार में डाल दिया गया, जहां विलाप करना, रोना, और दातों का पीसना होगा यहां है यह, वे विलाप करेंगे, बाइबल ने यहां कहा, वे विलाप करेंगे, उनका हिर्दा इतना टूटा हुआ होगा, इतना तक की यहां मैं आपको एक और बात बताऊंगा, उत्पती 45, यदि आप इसे लेना चाहते हैं, आईए इसे लेंगे, बस कुषण के लिए, और और इसे उत्पती में भी पड़ेंगे, मैं सोचता हूँ उत्पती के 45 वे अध्याय में मैं यहां इसे लेना चाहता हूँ, यूसुप जो अपने लोगों को, अपने लोगों को खुद को प्रगट कर रहा है, और हम इसे ले लेंगे, बस यह दिखाने के लिए, वे प्रतिशाया थी, कि उस दिन में क्या बात जगए लेने वाली है, तब हम इसे एक साथ जोड़ तब यूसुप उन सब के सामने, जो उसके आसपास खड़े थे, अपने को और रोक न सका, और पुकार के कहा, मेरे आसपास से सब लोगों को बाहर कर दो, अब याद रखें, यूसुप अपने आपको ग्याद करवाते हुए, वह रोया, सब लोगों को मेरे सामने से बाहर कर दो, भाईों के सामने अपने को प्रगट करने के समय, यूसुप के संग और कोई न रहा, तब वह चिला चिला कर रोने लगा, और मिस्ट्रियों ने सुना, और फिरों के घर के लोगों को भी इसका समाचार मिला, वह अवशे ही चिलाया होगा, तब यूसुप अपने भाईों से कहने लगा, मैं यूसुप हूँ, क्या मेरा पिटा अब तक जीवित है, इसका उत्तर उसके भाई न दे सके, क्योंकि वे उसके सामने घबरा गए थे, फिर यूसुप ने अपने भाईों से कहा, मेरे निकटाओ, मैं तुमसे विंती करता हूँ, यह सुनकर वे निकट गए, फिर उसने कहा, मैं तुम्हारा भाई यूसुप हूँ, जिसे तुमने मिस्र आने हालों कोई हाथ में बेश डाला था, अब तुम लोग मच पस्ताओ, और तुमने जो मुझे यहां बेश डाला, इससे उदास मत हो, क्योंकि परमिश्चर ने तुम्हारे प्राणों को बचाने के लिए मुझे आगे से भीज दिया है, ओ, कितना सुन्दर है, क्योंकि अब दो वर्ष से इस देश में अकाल है, और अब पांच वर्ष और ऐसे ही होंगे, कि उन में न तो हल चलेगा, और न अन काटा जाएगा, सो परमिश्चर ने मुझे तुम्हारे आगे इसलिए भेजा, कि तुम पिर्थी पर जीवित रहो, और तुम्हारे प्राणों के बचने से तुम्हारा वंश बड़े, मैं बस अब इसे ले लूँगा, और इसे जकराया बारा के साथ तुलना करूँगा, बस खुश्ण के लिए, अब हम यह जानते हैं प्रतिचाया में, यदि आप प्रतिचाया में सिखाते हैं, तो आपको हमेशा ही सई बयात मिल जाएगी, मैं सोचता हूं प्रतिचाया में. अब यूसुप जब उसने जनम लिया था तो उसे अपने भाईयों के द्वारा ग्रिनित किया गया था क्या ये सही है अब मैं आपको दिखाना चाहता हूं यूसुप आत्मा से भरी कलीसया का प्रजिनित्व करता है यूसुप को अपने भाईयों के द्वारा ग्रिनित किया गया था क्यों क्यों क्योंकि वह आत्मिक था यूसुप कोई सायता नहीं कर सकता था क्योंकि वह दर्शन को देख सकता था वह सायता नहीं कर सकता था क्योंकि वह सपनों को देखता था और सपने का अनुवात कर सकता था वो यही था जो उसमें था वो कुछ और प्रदशित नहीं कर सकता था सिवाए उसके जो उसमें था तो ठीक है तो उसके भाईयों ने उससे ग्रिना की बिना किसी कारण के लेकिन उसके पिता ने उससे प्रेम किया था क्योंकि उसका पिता एक नभी था देखा, ये बात इशुक के साथ किस तरह से थी, परमिशन ने अपने पुत्र से प्रेम किया, लेकिन भाईयों ने, फरिसियों और सदुकियों ने उससे ग्रणा की, क्योंकि वह बिमारों को चंगा कर सकता था, और होने वाली बातों को पहले से बता सकता था, और दर्शनों को देखता था, अनुवात को कर सकता था, समझे, मेरा क्या आर्थ है, उन्होंने उससे बिना किसी कारण से ग्रणा की थी. और उन्होंने यूसुप के साथ क्या किया उन्होंने नाटक को किया कि वह मर चुका है और उन्होंने उसे खड़े में फेग दिया लौलूहन वस्तर को लिया जो सात रंगों का था जिसे उसके पिताने वहां मेगधनुश में किवल सात रंग होते हैं और मेगधनुश हम यह कि हम इसे थोड़ी देर बात ले लेंगे मैं सोचता हूँ आज रात को यह उस पर मेग धनुष था एशु जहां वह यशप और मानिक पत्र और मेग धनुष चा दिखाई पड़ता है एक मेग धनुष एक वाचा है और यह यूसुप पर परमिश्र की वाचा थी और फिर उन्होंने उसके वस्तर पर लोग को लगाया और उसे पिता के पास वस्तर को वापिस ले गए और वो मरने वाला था और लेकिन उसे खड़े से बाहर निकाला गया था और उसे एक फिरोन को बेच दिया गया मिस्तर में किसी को तो बेचा गया और एक सेनापती ने उसे रख लिया जब उन्होंने ऐसा किया तो उसके विरोद में एक गलत बात उपर आई और उसे जेल में डाल दिया और वहां उसने भविश्वाने की और दो व्यक्तियों को बताया कि वो एक कहां जाएगा और दूसरा एक कहां पर जाएगा पिलाने हरा और पकाने हरा उनके सपने के साब से और फिर उसे वहां से उचा किया गया था फिरोण के दाहिने आयत की और और कोई भी मनश्य फिरोण को नहीं चू सकता था केवल यूसुप के जरिये से यह क्या अब जब यूसुप को तब मिस्तिरियों के लिए बेज दिया गया था और देखो उसने जो कुछ किया यह मसी की प्रतिचाया थी इस पिलाने हरा और पकाने हरा को देखें और उन दोनों के पास सपने थे और एशु जब वो उसके कैद खाने में था याद रखना यूसुप कैद में था और जब इशु उसके कैद खाने में था कैसे एक क्रूस पर कीलो से टंगा हुआ वहाँ पर एक बचाय गया था और एक नश्ट हुआ था यूसुप जब वो उसके कैद में था एक को बचा लिया गया था एक नश्ट हुआ था और ध्यान देना तब बाद में इशु को कुरूस पर से उठा लिया गया था वह स्वर्ग में उठा लिया गया और उस महन आत्मा यूवा के दाहिने हाथ में बैठता है बिना मेरे कोई भी मनश्य परमिशर के पास नहीं आ सकता है ना ही कोई मर्यम तेरी जै ना ही यह धन्य हो या वो धन्य हो के जरिये से लेकिन इशु मस्य के जरिये से जो परमिशर और मनश्य के बीच एक मातर बिचवाई है वो भूमलिय दे है जिस में से होकर परमिशर ने हमारे बीच में वास किया जिसने परमिशर का नाम लिया और परमिशर ने मनश्य का नाम लिया परमिशर ने लिया यहां देखना आरम में जब आदम मैं बस उससे दूर नहीं जा सकता ऐसा दिखाए देता है कि कोई तो इससे नहीं समझ रहा है कहीं पर तो देखो आरम में मैं आपको फिर से कुछ दिखाऊंगा पवितरा आत्मा मुझे ऐसा करने के लिए आगया दे रहा है मैं एक मिनिट के लिए अपना विशे छोड़ रहा हूँ जब मैं में पहली ख़बर मिली कि पुत्र खो चुका है वो आदम क्या परमेशन ने दूद को भीजा क्या उसने पुत्र को भीजा क्या उसने किसी और को भीजा वो स्वेम आया ताकि अपने खोय हुए पुत्र को छुड़ाए हालेलुया परमेशन ने इसका किसी पर भरोसा नहीं किया सिवाए खुत के परमेशन देदारी हुआ और हमारे बीच में डेरा किया और उसने स्वेम मनश्य को छुड़ाया यह हम बचाए गए हैं बाइबल ने कहा परमेशन के लहु के द्वारा अमर्णहार परमेशर अमर्णहार परमेशर बन गया था जिससे की पाप को दूर करे खुड मिमना बन जाए ताके महिमा में प्रवेश करे परदा हुआ और उसके सामने अपने स्वेम के लोग के साथ हो परदे के उस पार अब यूसुप वहां मिस्तर में चला जाता है और वहां उसे कैच से निकाल कर उचा किया गया फिरोन के दाइने हाथ पर और उसे कारवाहक बनाया गया और यूसुप के दिनों में सब कुछ फलने फूनने लगा था अब जब एशुप वापिस आता है यहां तक की किरिगिस्तान भी गुलाब की तरह खिल उठेगा वह फलने फूनने का पुत्र है यूसुप की प्रतिचाया उन्होंने यूसुप को डाल सेना पती ने उसे अपने घर में रखा था उसने जो कुछ किया वह फलने फूनने लगा उन्होंने उसे जेल में डाला और सारा जेल फलने फूनने लगा उन्होंने जो कुछ भी किया वह फलने फूनने लगा और जब वह फिरोन के पास उचा उठाया गया सबसे उपर फिरोन के पास हर एक चीज मिस्तर में संसार में हर किसी से उपर बनने लगा जब वो लोटता है तो यह फलने फूलने वाना देश होगा पुराने रिगिस्तान खिल उठेंगे और हरस्तान पर अन्न होगा और हम हर एक जन हमारे खुद अपने ही अंजीर के पेड़ के नीचे बैठ सकते हैं और हस सकते हैं और आनदित हो सकते हैं और हमेशा के लिए उसकी उपस्तिती में रह सकते हैं जब वो राजा की नाई वापस आएगा वो मनश का पुत्र था नभी आमीन वो मनश का पुत्र था बलिदान याजक वो मनश का पुत्र है राजा की नाई दाओद का पुत्र जो वैभाव के सियासन पर बैठा हुआ है मनश का पुत्र वह परमिशर मनश का पुत्र की नाई में प्रगट हुआ वो नीची उतर कर आता है और मनश बनता है ताकि पापो को संसार से दूर लेकर जाए वो मनश बनता है एक नभी की नाई वो मनश बनता है एक याजक की नाई वो मनश बनता है राजा की नाई स्वरक का राजा, संतो का राजा, अनन्त राजा, हमेशा ही राजा था, हमेशा राजा रहेगा, वो अनन्त राजा है अब ध्यान देना, फिर यूसुप, यूसुप के आगे जाने से पहले, वे पहले तुरही को बजाते थे, और लोग चिला उटते, यूसुप के लिए घुटने टिकाओ कोई फरक नहीं पड़ता, कि एक मनुष्य क्या कर रहा था, वो रास्ते पर कुछ सावान को बेच रहा होता था, जब वो तुरही की आवाज होती, वो अपने घुटने को जुका देता, एक मनुष्य बस लगबख पहुचने पर होता, और अपने पैसे को लेने पर होता, ल ओ, एक नाटक कार लगबख अपने नाटक को करने के लिए तैयार होता, और तो उसे क्या करना पड़ता था, उसे रुखना पड़ता था, यूसुप आ रहा है, तुरही बज उठती, इन दिनों में से एक हर एक चीज यहां तक की समय भी रुख जाएगा, जब परमिशर की तुरही फुकी जाएगी, और मसी में जो मरे हैं, वो जी उठेंगे, और सुबह वो अननतता में खुलेगी, उजवल और साफ, हर एक चीज घुटने टेक देगी, हर एक घुटना जुकेगा, और हर जीब इसे अंगिकार करेगी, अब आरम करें, कुछ मनुश्यों के पाप पहले जाते हैं, कुछ के बाद में, लेकिन अब ध्यान दें, कि किस बात ने जगह ली, कित ता महिमा मैं है, जब युसुप उसके अन्य जाती में विवा करने के बाद, उसका एक परिवार हुआ, अप्रेम और मनंचे, जो उसके पुत्र हुए थे, क्या आप ने अन्त में ध्यान दिया, जब युसुप याकुप ने अप्रेम और मन्चे को आशिश देने लगा, जब उसने वो अपने हाथ को रखने लगा, तो उसने अप्रेम को दाइं और मन्चे को बाइं और रखा, ताकि दाइने हाथ से बड़े को आशिश दे सके, लेकिन जब उसने प्रात्न करना आरम किया, तो उसके हाथ घुम गए, और उसने छोटे को दाइने हाथ से आशिश दी, बजए उस एक को जो उसके दाइने हाथ पर था, और यूस्प ने कहा, ऐसा नहीं है पिटा, कहा, आपने अप्रेम के बज़ाए, मनंचे को आशिश दे जी है, और उसने कहा, परमिशन ने मेरे हाथ को गुमा दिया, क्या, यूदियों में से जो बड़ा था, जो परमिशर का पहला चुना हुआ था, कुरूस के जर्ये से अन्य जातियों पर आशिश वापिस आती है, आशिष क्रूस के जरिय से आती है यहुदी से अन्य जातियों के लिए अस्विकार कर दिया उन्होंने क्रूस को अस्विकार कर दिया इसलिए उसके पास अन्य जाति की दुलन है अब जब यूसुप इससे पहले जब उसने अपने भाईयों के बारे में सुना था जो वे कई वर्षों से वे संगती से बाहर थे जो यहुदी है अब देखो हम जकरिया के पास वापस जा रहे हैं जहां वे शोक करते विलाप कर रहे हैं और शोक मनाते हैं और यहां तक की वे परिवार खुद को दूसरे परिवारों से अलग करेंगे बाहर जा कर कहते हैं हमने इसे कैसे किया हम बला इसे कभी कैसे कर सकते थे जब वे कहते तुम्हें वे घाव की निशान कहां से मिले वे घाव की निशान जो हातों में हैं यहां तक की जिन लोगों ने उसे छेदा वो बादलों में आएगा और वे उसे देखेंगे यहां तक की वे लोग भी जिनों ने उसे छेदा था और हरे गहराना शोक करेगा और वे विलाप करेंगे, वे नहीं जानते की क्या करें। और जब यूसुप आप कहानी को जानते हैं, जब उसने अपने भाईयों को देखा और उसने ऐसा दिखाया कि वो इबरानी भाशा को नहीं बोल सकता और उसका अनुवादत करने के लिए अनुवादत को लिया, और उसने ऐसा अभी नहीं किया कि वो इबरानी नहीं बोल सकता, लेकिन वो जानना चाहता था। और इसलिए जब अतह एक दिन जब उन्होंने अपने छोटे भाई को लाया, तो क्या आपने ध्यान दिया या बिया मिन्था जिसने यूसुप के प्राण को उत्तेजित कर दिया, या क्या है, यही उसके प्राण को प्रजलित कर देगा हमारी यूसुप को जो एशू है। वो छोटी कलिसिया जो वहाँ नीचे एरान में रही है, जिसने परमेशर की आग्याओं को ठामे रखा, और यह एक नया जनम पाई हुए लोग हैं, जो फिलिस्तिन में इखटा हुए थे, और फिर से लोटाए गये हैं। जो छे कोनों वाला दावत का तारा है, जो संसार का सबसे पुराना जंडा है, एक राष्ट जो पिछले कुछी वर्षों में जनमा है, वहाँ इस्राइल है। राष्ट तूट रहे हैं, इस्राइल जागरित हो रहा है, वो चिन जो बाइबल ने पहले ही बताए, अन्य जातियों के दिन गिने चुने हैं, सतावत और उल्जन से, लोटाओ जो तितर बितर हुए अपनों के लिए। चुटकारे का दिन नजदीक है, डर के मारे मनुश्यों को हिर्दे के दौरे पड़ रहे हैं, बस इसे देखें, वे सारे नसों के रोगी हो गए हैं, आत्मा से भर जाएं, अपने दिये की बाती को ठीक करें और साब करें, उपर देखो तुमारा छुटकारा नजदीक है। जूटे भविश्वक्ता, जूट बोल रहे हैं, परमिशर के सत्य को वे इंकार कर रहे हैं, कि एश्यू वो मसी हमारा परमिशर है, महिमा लेकिन प्रकाशन आ चुका है, इसलिए हम चलेंगे जहां प्रिणितों ने कदम को रखा, ठीक उनके उसी इस्तान पर क्योंकि छुटकारे का दिन नजदीक है, डर के मारे मनुश्यों को हिर्दे के दौरे पड़ रहे हैं, आत्मा से भर जाएं, अपने दिये की बाती को ठीक करें और साब करें, उपर देखो, तुम्हारा छुटकारा नजदीक है, ओ, ओ, यूसुप, जब उसने वो छोटे बियामिन को वहां पर खड़े हुए देखा, वही उसका छोटा भाई है, अब आप छोटे बियामिन को देखते हैं, वहां उस और वहां पर बैठा हुआ है, धर्ती की जातियां, यहुदियों की, वहां वापस लौटा आई है, जहां उनमें से एक लाग, चौवालीस अजार, वहां खड़े हो जाएंगे, ताकि मसी को सुईकार करें, जब वे उसे आते वे देखते हैं, वे कहेंगे कि देखो, यह हमारा परमिशर है, जिसके लिए हम इंतजार में हैं, फिर से छिदा हुआ देखेंगे, यह कहां से आए, उसने कहा, मेरे मित्र के घराने में से, और वे विलाब करेंगे, और वे रोएंगे, और हर एक परिवार, दाउद और नेप्थालिम, और वे सारे उनकी जातियां, वे अपने आपको अलग कर देंगे, हर एक परिवार, और जब वे उसे हवा में खड़ा हुआ, देखते हैं, तो वे रोने लगेंगे, वो एक जिसे उन्होंने छेजा था, उसका संदेश क्या होगा, देखो, यूसुप ने क्या कहा, जब उसने कहा, एक और बात देखना, जब यूसुप उसके सामने संतानों को लाए गया, तो उसने उनकी तरफ देखा, उसने बियामिन को देखा, उसने अपरेम को देखा, उसने वहाँ के बाकी को देखा, गाद और उनसबी को देखा, और वे 12 गुत्र, तब वे 10 जातिया उसके सामने खड़ी थी. उसने उन सभी को वहां खड़ा हुआ देखा वो जानता था कि वे उसके भाई थे और उसने सीधा छोटे बियामिन की और देखा उसका गला भराया वो जानता था कि वे उसके थे उसने क्या कहा हर एक जन मुझे छोड़कर चला जाए उसकी पतनी और बच्चों का क्या हुआ वे महल में चले गए अन्य जाती कलीसिया रैप्चर पर कहा जाएगी महल के अंदर वो दुलन हाललुया वो दुलन पिरसी पर से रैप्चर में उठा ली जाएगी फिर जब वापस आता है तो उसकी दुलन वहां नहीं होती है जब अपने भाईयों को खुद को प्रगट करता है यहोदियों को जिन लोगों ने उसे छेदा था जिनों ने उसे अस्विकार कर दिया था लेकिन उसकी पत्नी और उसके प्रियजन उसके करीबी मित्र उसके अपने परमिशर के भेजे वे सह भागी, मंदर में थे और जब उसने देखा उसने कहा कि वे उन्होंने नहीं जाना उन्होंने कहा ओ ये महनराजकुमार, ये एक दूसरे से कहना आरम करते हैं ओ उन चीजों के बारे में जिन चीजों को उन्होंने किया था मैं सोचता हूँ कि ये अप्रेम था या अप्रेम नहीं था लेकिन मैं भूल गया कि ये अब कौन था जिसने कहा तो हमें अपने भाई यूसुप को नहीं मारना चाहिए था कहा तुम देख रहे हो कि हमें वापस भुक्तान करना पड़ रहा है रूबेन रूबेन ने कहा हमें अपने भाई को नहीं मारना चाहिए था उसने कहा क्योंकि तुम देख रहे हो हमने जो किया है उसके लिए हमें वापस भुक्तान करना पड़ रहा है और यूसुप वाँ खड़ा हुआ था उन्होंने सोचा नहीं था कि वा इबरानी को समझ सकता है लेकिन वो इसे जानता था कुछ सोचते हैं बोल नहीं सकता अन्य भाषा को समझ नहीं सकता है लेकिन वो इसके विशे में सब जानता है जी हाँ वो जानता है सोने के सिर में पहला सिर है अन्य जाती का राज्य अन्य भाषा बोलने और अनुवात के साथ आता है पहले उस अन्य जाती के समयकाल का अन्त क्या हुआ दिवार पर अन्य भाषा का हस्त लेक और वहाँ एक मनश्य इसका अनुवात कर सकता था और बता सकता था कि ये क्या था ये उसी तरह से होता आया है आमीन प्रवेश करता है और उसी तरह होता हुआ निकल गया उन्होंने सोचा कि वो अन्य भाषा को नहीं बोल सकता है जिसे वे बोल रहे थे लेकिन वो इसे जानता था उन्होंने कहा तुमने देखा कि हमें क्या मिला और तब यूसुप ने देखा कि उन्होंने जो किया है उसके लिए वे दुखित हैं अब उसने उनके दुख को देखा और उसे अस्विकार करने के लिए पस्तावा है सो उसके लिए अब उसका गला गुटने लगा था वो अपने कलिसिया को धर्ती पर से भार निकालने के लिए तयार है उसे महिमा में ले जाने के लिए बाद में वापस आता है और तब धर्ती की सारी जातियां विलाब करेंगी उन्होंने क्या किया रुबेन उन सभी ने रोना अरम किया उन्होंने कहा ओ ओ वे डर गए और कहा यह तो वो ही है अब हम जानते हैं कि हम इसी लिए अंदर है अब वो हमें मार डालेगा अब वह हम जानते हैं कि हम ठीक अभी नश्ट हो जाएंगे क्योंकि यह यूसुप है जो हमसे इत्ते लंबे समय से दूर रहा है यूसुप हमारा भाई हम अब वास्तों में इसी बात के लिए अंदर हैं उसने कहा अपने आप पर क्रोधित मत हो जाओ परमिशन ने जीवन को बचाने के लिए ऐसा किया है परमिशन ने क्या किया यहूदियों ने इश्य को क्यों है स्विकार किया इसलिए कि हम अन्य जाती सो कि वे लोग जिसे उसने अपने नाम के कारण बाहर बुलाया परमिशन ने ऐसा किया ताकि अन्य जातियों की कलिसिया दुलन का जीवन बच जाए वे सारी जातियां जिनोंने उसे अस्विकार कर दिया वे विलाप करेंगे वे खुद को घने और चट्टानों में और इत्याजी में छिपा लेंगे कहते हुए छिपा लो पहाड़ो हम पर गिरो उन्होंने इसे अस्विकार कर दिया उसे सारी पिर्थी के कुल उसके कारण चाती पिटेंगे और वहाँ इस्राइल में हर एक परिवार अपने आपको अलग करेगा परिवार एक दूसरे से अलग हो जाएंगे और कहेंगे हमने ऐसा क्यों किया हमने भला कैसे उसे अस्विकार कर दिया कैसे वो वहाँ पर खड़ा होता है वहाँ वो परमिशर है जिसके लिए हमने इंतजार किया है और वहाँ पर वो है उसके हातों में कीलो के निशान है और इसे हमने किया है बिलकुल यही है जो ठीक उन्होंने वहाँ पर कहा था जब उन्होंने वापस आकर कहा वहाँ वो यूसुप है जिसे हमने बेज दिया था उसने कहा मैं यूसुप हूँ तुमारा भाई जिसे तुमने मिस्तर में बेज दिया था ओ वे डर गए थे और वे रो रहे थे और विलाप कर रहे थे और एक दूसरे के पास जाकर कह रहे थे हम क्या कर सकते हैं उसने कहा अपने आप पर क्रोधित मत हो जाओ क्योंकि परमिशर ने ये सब किया परमिशर ने मुझे आगे भेजा परमिशर ने सारे मनुश को बनाया गोरे मनुश, काले मनुश, बूरे मनुश, पीले मनुश, हर एक मनुश को परमिशर ने हर एक मनुश की स्रिष्टी की, उसने अन्य जातियों की स्रिष्टी की, यहुदियों की स्रिष्टी की, उसने सब को बनाया, यह सब उसकी मुईमा के लिए हैं, और यहुदियों को अस्विकार करना था, जिससे की अन्य जातियों की स्रिष्टी की, यहुदिय यही वो कारण है कि यह सारे उधारण है सो अन्य जाती दुलन और उसके साथ जो उसका वंश है वो मैमा में पेंटी कॉस्टिल कलिसिया जो मेमने के लवज से धोई गई है पुरुनतान की सारी सामट के साथ जो उनमें रहती है किसी दिन रैपचेर में उट खड़े होंगे एक शण में परक जपकते ही ताकि इशुक की उपस्तिती में हो ले जब वो वापस लोटता है और सब को वहां से निकाल देता है जिससे कि वो अपने आपको अपने भाईयों पर प्रकट करे देखो कि वचन यहां पर क्या कहता है समाप्त करते हुए देखो वो बादलों के साथ आने वाला है और हर एक आख उसे देखेगी अब वो दूसरे आगमन के बारे में बात कर रहा है ना कि रैप्चर के लिए वरन जिनोंने उसे भेदा था सात्वा अध्याय पहला पद या पहला अध्याय का सात्वा पद हर एक आख उसे देखेगी वरन जिनोंने उसे बेदा था वे भी उसे देखेंगे और पिर्सी के सारे कुल उसके कारण चाती पिटेंगे हाँ आमीन तब वो बड़े हवाले को देता है ये कौन है ये कौन है जिससे वे देखने के लिए जाने वाले है मैं अलफा और ओमेगा हूं मैं ए और जड हूं युनानी ए और जड युनानी अक्षर माला प्रेणितों के काम 2.36 पत्रस ने कहा आकाश के नीचे कोई और नाम नहीं दिया गया है जिससे मनुष्य को बचाय जाना चाहिए या नहीं मैं आपसे शमा चाहता हूं मैं इसे गरत बता रहा हूं उसने कहा सो अब इस्राइल का सारा घराना निच्चे जान ले की परमिशर ने उसी एश्य को जिसे तुमने क्रूस पर चड़ाया प्रभू भी ठहराया और मसी भी यहना चोदा साथ और बारा धोमा ने कहा परमिशर हमें पिता दिखाओ और यह हमें संतुष्ट करेगा कहा मैं बहुत समय से तुमारे साथ हूँ और तुम मुझे नहीं जानते कहा वो जिसने मुझे देखा उसने पिता को देखा तुम मुझे क्यों कहता है मुझे पिता को दिखाओ मैं और मेरा पिता एक है मैंने एक समय एक व्यक्ती से कहा मईला ने कहा बस एक मिनट शरीमान ब्रेणम कहा आप और आपकी पत्नी भी एक है मैंने कहा लेकिन उस तरह से नहीं उसने कहा मैं आपसे शमा चाती हूँ मैंने कहा क्या आप मुझे देखती है उसने कहा मैं देखती हूँ मैंने कहा क्या आप मेरी पत्नी को देखती है उसने कहा नहीं मैंने कहा तब वे एक अलग प्रकार से है ईश्यू ने कहा जब आप मुझे देखते हो तो आप पिटा को देखते हो, तो इसके लिए इतना ही काफी था सो संत योन्हा या पहला योन्हा पांच साथ से लेकर आठ में आप सभी जो से लिख रहे हैं पहला योन्हा पांच साथ से लेकर आठ बाइवल ने कहा वो बोलने वाला व्यक्ता वही मनुश्य जिसने ये प्रकाशित वाके लिखा था जिसे एशु ने उसे दिया उसने कहा वहां तीन हैं जो सर्ग में गवाई को देते हैं पिटा वचन वचन वो पुत्र है पिटा वो वचन और पवित्र आत्मा और ये तीनो एक ही हैं वहां धर्ती में तीन हैं जो गवाई को देते हैं पानी लहू और आत्मा और वे सहमत होते हैं एक नहीं हैं लेकिन वे एक में सहमत होते हैं आपके पास बिना पुत्र हुए पिटा नहीं हो सकता आपके पास पिटा और पुत्र नहीं हो सकता पवित्र आत्मा हुए बिना सही है लेकिन आप और पानी लहू और आत्मा ये वो तत्व हैं जो उसकी दे में ले जाते हैं जब एक सभाविक जनम होता है तो सबसे पहले क्या होता है जब एक हिस्तरी बालक को जनम देती है पहले चीज ये पानी है दूसरी चीज लव है क्या सही है अगली चीज आत्मा है वो बालक अपनी सांस को पकड़ता है सांस लेना आरम करता है पानी लहू और आत्मा वो सभाविक जनम को संगटित करते हैं आत्मी जनम भी पानी का बप्तिस्मा एशु मसी की नाम में विश्वास के द्वारा धर्मी करण प्रभू एशु मसी पर विश्वास करते हुए पानी अगला क्या है लहू पवित्री करण साप करते हुए उसे बाहर करते हुए वही जहां आप नाजरीन लोग चुक गए आप बस उतना ही दूर गए और आगे नहीं बड़े वो पात्र जो वेजी पर पवित्र किया गया सिवा के लिए तियार है लेकिन सिवा में नहीं होता है धन्य है वे धन्य उपदेश जो धरम के बूखे और प्यासे हैं क्योंकि वे भर दिये जाएंगे वो पात्र पवित्र हुआ है यह सही बात है वह क्वारी की तरह है वो शब्द क्वारी का अर्थ है शुद्ध पवित्र बिना मिलावट का पवित्र हुआ पाज के पास तेल था पाज के पास तेल नहीं था पाज भरे हुए थे और वे दूसरे के वल पवित्री करण में ही रहे क्या तुमने विश्वास करते से मैं पवित्र आत्मा पाया तुम जो बैप्टिस्ट हो पैस्पिटेरियन हो हमने तो पवित्र आत्मा की चर्चा भी नहीं सुनी फिर तुमने कैसे बप्तिस्मा लिया उसके उन पर हात रखने के बाद तब वे बचा जाने के बाद और पवित्र हुए थे उसके बाद वे पवित्र आत्मा से भर गए थे सही है पानी लहु आत्मा इशु धोने और शुद्र करने के लिए आया और ताकि एक कलिस्या को पवित्र करे जिससे वो आकर उसमें रह सके उसके अपने खुद के लहु से उसने अपने ही परमेशर से जन में लहु को दिया जिससे वह हमें हमारे शारीर संबंद के जनम से साप कर सके और हमें एक पवित्री करन को दे पवित्र पात्र जिससे की वो खुद आ सके थोड़ी जिर रह गई है और यह संसार मुझे नहीं देखेगा लेकिन तुम मुझे देखोगे क्योंकि मैं व्यक्तिकर सर्वनाम तुमारे साथ रहूँगा यहां तक कि तुम में संसार के अंत तक रहूँगा आमीन वहां से होते वे मैं तुमारे साथ और तुम भी रहूँगा जो काम मैं करता हूँ वो तुम भी करोगे यह चिन उनके पीछे जाएंगे जो विश्वास करते हैं परमिशर कलिसिया में है ओ प्रभू देविक्ता स्वर्ग में तीन हैं जो गवाई को देते हैं पिटा वचन पुत्र पवित्र आत्मा वे एक हैं अब आप बचाए जा सकते हैं बिना पवित्री करण हुए आपका पवित्री करण हो सकता है और पवित्र आत्मा नहीं होता है यह सई है पवित्र किया हुआ आत्मा बिना भरा हुआ आपके हिर्दय को पवित्र करते हुए आपके हिर्दय को साप करते हुए बिना किसी चीज के साथ भरे हुए यह वही है जो उसने कहा जब अशुद्र आत्मा मनुश्य से बाहर चली जाती है वो सुखे इस्तानों पर चलता है अशुद्र आत्मा वापस आता है अपने घर को पूरी तरह से सजा हुआ पाता है और अंदर आ जाता है उस व्यक्ति की अवस्ता कई गुना साथ गुना पहले से भी बट्तर हो जाती है यही है जो आप पिल्गिरिम होलीनेस वालों का हुआ है नाजरीन और इतियादी आपने सुईकार किया है और जब पवित्र आत्मा आता है अन्य भाशा में बोला आरम करते हैं और चिन और चमतकार को करते हैं तो आप इसे शेतान कहते हैं और परमेशर के कामों को दोशी ठेराते हैं इसे एक अशुद चीज कहते हैं और क्या आप देखते हैं कि आपकी कलीसिया कहा निकल चुकी है। उसके प्रमाण की सामर्त में प्रगट हुआ है। उपर उठाया गया। ओ बस आगे और आगे और आगे लेकिन अब हम कहां पर है। आठवे पत पर आज रात को हम नवे पत से आरम करेंगे। पत्मुष का दर्शन ओ हमारे लिए महान चीजों को संग्रह करके रखा है। क्या आप उसे प्रेम करते हैं। मैं उसे प्रेम करता हूँ। क्युक्य उसने पहले मुझसे प्रेम किया। और मेरे उधार को खरिद लिया। करवरी के पेड़ पर। क्या आप वास्तों में ऐसा करते हैं। क्या परमिशर ने अपने आप को आप पर प्रिकट किया है। कि वा परमिशर का पुत्र है जो एशु मसी है परमिशर देह में प्रकट हुआ ताकि पाप को दूर करे। वा अपने आपको कलिशियों में इन अंतिम दिनों में प्रकट कर रहा है जिससे वा खुद को ग्याद करवाए। अब ये वही चीजे हैं जो कलिशिया में चल रही हैं। ध्यान दें और देखें इस संदेश के अंत में कि क्या बाइबल ऐसा नहीं कहती है कि ये चीजे होने वाली है बिलकुल उसी तरह से। देखो क्या वे वास्तों में एफिसियन युग में नहीं थे और पिर्गमुन थुआ थीरा और आगे इस युग में बताया कि लूथर कैसे करेगा और वेसली कैसे करेगा और कैसे ये पेंटिकोस्टल संप्रदाए एक लूद्किया में चला जाएगा गुन-गुनी स्तिती में लेकिन इसके बीच में वा लोगों को खीच लेगा ये सई बात है ये बिलकुल ऐसा ही है हम अंत में हैं ओह मैं बहुत ही खुश हूँ और ओह जैसा कि मैंने अपने आपको देखा है तूटते हुए और अपनी दोस्तों और चीजों को और संसार और इस गरबडी को जिसमें वे हैं और फिर सोचता हूँ कि प्रभु का आग्मन इतना निकटा रहा है हम युक के अंत में हैं डर के कारण मनुश्यों को हिर्दे का दौरा पढ़ रहा है हर कहीं हर कोई ये हर समय रेडियो पर चितावनी दी जा रही है हवाई हमले के लिए तैयार रहें इसे अंदर में ले ले उसे अंदर ले और नीचे तैखाने में चले जाएं आप भला इससे कैसे चुपेंगे उससे छिपा नहीं जा सकता है तो ठीक है वह चीज एक सो पचास फूट जमीन के अंदर चली जाएगी एक सो पचास स्क्वाइर फूट क्योंकि इसकी हिलावट यदि ये वहाँ पर प्रहार किया जाता है तो ये जमीन पर इंडियाना पॉरुस तक को हिला देगी क्योंकि ये इंडियाना पॉरुस को उड़ाकर टुक्डे टुक्डे कर देगा जो ठीक यहां लूईसायना में पहुंचेगा देखो उसमें से एक ये बताना मुश्किल है इसके अलावा उनके पास और क्या-क्या है और देखो आपको ऐसा नहीं करना है आप जानते हैं रुज को ऐसा करने के आवशक्ता नहीं है क्यूबा ऐसा कर सकता है कोई भी छोटे से इस्तान पर एक छोटा सा इस्तान उस और अलका तर्च के आकार का इसे कर सकता है जो सारे संसार तक फैल सकता है केवल एक चीज जो आपको करनी है वो है बस उसे उपर लाकर और एक तार को खीचना है आपको सेना की कोई आवशक्ता नहीं है आपको बस इसे करने के लिए एक कटर पंती की आवशक्ता है जो शैतान के हाथों में है ये बिलकुत सही बात है वो ऐसा करेगा और उसके बाद सारे चीज खतम हो जाती है ये सब खतम हो जाता है लेकिन ओह मैं आपको इस धन्य चीज को देता हूँ जब हम इसे इतने नजदीक से देखते हैं जब हम देखते हैं कि ये सुबह होने से पहले हो सकता है याद रखे ये घटित होने से पहले कलिस्या घर चली जाती है इससे पहले रैप्चर जगह को ले लेता है अब जिससे तुम मुड ने सकते याद रखना इशु ने कहा जैसा की नूह के दिनों में था जैसा की लूत के दिनों में था याद रखो इससे पहले कोई बारिश गिरे नूह जहाज में था देखा नूह जहाज में था उसे इसके जरिये से बच निकाला और अब नूह एक यहुदी का नमूना था लेकिन हनुक मरे बिना ही घर चला गया और जब नूह ने हनुक को जाते हुए देखा वा जान गया यही वो समय है कि जहाज को आरम करना है यह सई बात है यह नूह का चिन्न था जब हनुक घर चला गया और जैसे ही अन्य जाती कलिसिया उठाली जाती है तब वह खुद को इस्राइल को प्रगट करता है समझे यह सई है याद रखें लूत के जिनों में जैसा केशु ने कहा इससे पहले की आग की एक चिंगारी कभी ढरती पर टकराए उस दूत ने कहा दोड़ो जल्दी करो यहां से निकल चलो क्योंकि मैं तपता कुछ नहीं कर सकता जब तक तुम अतह आने जाते इससे पहले आग लगे लूत और उसका परिवार बाहर था और खतम हो गया इसलिए मा संकट होने से पहले रैप्चर हो जाएगा मा संकट बहुत से लोगों ने उन्हें मिश्रित कर दिया है हम इस सब्ताक इसे सीरी सीदे ले लेंगे प्रभू की इच्छा हुई तो प्रभू की साहिता से याद रखना आप एक बड़े मा संकट के काल के लिए देख रहे हैं जो था यदि आप बाइबल में नमूने को देखें जो कि याकुब के परिशानी के दिन थे आप देखें जब वो परिशानी में था अन्य जातियों के साथ इसका कोई लेना देना नहीं था अन्य जातियों का इससे कोई लिना देना नहीं है बाइबल में कोई नमुना नहीं है अन्य जाति कलिसिया का रप्चर हो जाता है और आप पानी का लहूं में बदलना इसके लिए देख रहे हैं और इस तरह की चीजों के लिए जो वहाँ पर इसराइल के लिए वापिस आता है, मुसा और एलिया के साथ जब वे वापिस आते हैं, एलिया चौथी बार आत्मा में वापिस लोटता है। वह उस समय और उसके बीच कहीं तो जी उटने के लिए बाद्य था, क्योंकि रुपांतर के पहाड़ पर वो वहाँ पर था, इस उसे बाते कर रहा था, क्या वो नहीं कर रहा था, देखा। क्रूस पर चड़ाय गया था, यरुशलम में। वह यहूदियों के लिए प्रचार करेंगे और धर्ती पर प्रहार करेंगे और आकाश बंद करेंगे और अगे बढ़ेगी. कि सेवकाई आगे इस्ताना तरित होकर और इसके साथ जुड़ जाएगी और अन्य जाती घर चले जाएगे और वह सेवकाई आगे बढ़ेगी वहाँ सारी चीजों का नाशोगा धर्ती का दो तेहाई भाग गिर जाता है और बाकी का सब कुछ जब तीन दिन तक सडक पर वे मरे हुए शरीर पड़े रहते हैं तो देखो कि यह किस तरह से था इन तस्वीरों को देखो मुझे वहाँ दक्षन अमेरिका से मिली है जब उन्होंने उस पेंटिकोस्टल मिशनरी को माल डाला उसकी पत्नी और वो और दो छोटे बच्चे वहाँ सडक पर पड़े हुए थे वो छोटी लड़की और उसका छोटा सा पेट इस तरह से फूल गया था उन्होंने उन्हें दफनाया भी नहीं वहाँ से निकल गये इस तरह से उन पर थूकते हुए वे तीन चार दिन तक पड़े थे बाइकोप ने तश्वीरे खीची वे मेरे घर पर हैं देखो जिस तरह से वे कर रहे हैं फिर वे एक दूसरे के लिए उपहारों को भेजते हैं देखो कि बाइबल में ये कैसा नमुना है आप देखें कि कलीशिया ये क्या करने जा रही है ये सही है ठीक सामने है और ठीक अभी एक साम की तरह चल रही है जित्ती वो चालाग हो सकती है वो है ठीक अभी उन बातों के चिन्न है इस भविशवानी को देखें जिसे प्रबु ने मुझे 33 में दिया ये कैसे होगा वे महिलाओं को मद्दान करने की अनुमती देते हैं मद्दान में वे गलत विक्थी का चुनाव करते हैं साथ चीजें मुझे दी गई थी और उसमें से पांच पहले ही हो चुकी ह अगली चीज वो एक बड़ी महिला एक कलिसिया एक सामर्त या कुछ और इस संयुक्त राज अमेरिका को अधिकार में ले लेती है राज्य करने के लिए तब मैंने इसे राक की तरह देखा पड़ा हुआ देखा है जहां ये अंत में आता है ये अंत का समय था इसने कहा उनके पास एक मशीन है जो चलाई जा सकती है उनके पास इसे चलाने के लिए कोई नहीं है उन्होंने इसे अभी तयार कर लिया है इसने कहा ग्यारा वर्ष पवित्रा आत्मने मुझसे कहा ये वहां पन्नों पर लिखा है आप नहीं कर सकते इसे इंकार नहीं किया ये वहाँ पन्नों पर है, जैसा कि पवितर आत्मा ने कहा, ग्यारा वर्ष पहले, मैंजीनोट लाइन का निर्मान होने से पहले, मैंने कहा था वे जर्मन, अमेरिका तब राष्ट्रपती रूजवेल्ट उन सभी का दुष्ट होगा, और ये सही है, वो था. आप लोगतंत्रवादी की भावनाओं को ठेश पहुचाने करें नहीं कहता हूँ, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ, ये अब लोगतंत्रवाद या प्रजातंत्र नहीं है, ये एश्यू मसी है, परमिश्यर का पुत्र, जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, मैं ना तो लोग तंत्रवाद या ना ही प्रजातंत्र हूँ, मैं एक मसी हूँ, सो फिर वे जो कुछ भी थे, लेकिन आप वहाँ ध्यान दें, और यहां देखो, एक दिन, यदि आप देखना चाहते हैं, कि एक विश्वास घाती जुन्ड क्या है, उन मशीनों को लेते हैं, और उन्हें ऐस बनाते हैं, जहां हर बार जब आप शिरिमा निंक्सन के लिए वोट डालेंगे, तो आपको उसी समय पर ये दूसरे वेक्टी को वोट चला जाता है, एड, ये एडगर हुवर ने मशीनों को बाहर निकाला, कित्ये लोग इसे समझ रहे हैं, क्योंकि अवश्य ही ये सारे अगभारों में समाचार और बाकी सबी पर आया है, आपने देखा कि हम कहां पर हैं, वहां मसी के अलावा कुछ और इमानदारी नहीं हैं, आमीन ओ, धन्य है वो पुरानी किताब, ऐसा ही है, ये के वले किताब है, जो आपको बताती है कि आप कौन है, आप कहां से आए हैं, और आप कहां जा रहे हैं, जी हां श्रिमान, ये वो धन्य पुरानी किताब है, ओ, जो मुझे उससे प्रेम करने को लगाती है, क्या ये आपको नहीं लगाती? पिता में विश्वास, पुत्र पर विश्वास, पवित्र आत्मा में विश्वास, ये तीनों एक हैं, दुष्ट आत्मा हैं, कापने लगेंगी, और पापी जाग उठेंगे, ये हुआ में विश्वास किसी को भी हिरा देता है, आमीन, क्या ही महान दिन हमारे सामने हैं, मित्रों, इश्व मसी का प्रकाशित वाकिये, जो परमिशर ने अपने दूद को दिया, और आकर इसे यून्ना को वरनन करता है, जिससे कि यह कलीसिया की युगों में से होते हुए जाना जा सके, वे बातें जो हमारे लिए बचा कर रखी हैं, होने पाए परमिशर अब हमें आशिश दे, जैसा हम अपने पैरों पर खड़े होते हैं, और हमेशा जो प्यानों को बजाता है, हमें जरा स्वर को दें, यदि आप चाहें तो एश्व के नाम को अपने साथ लें, अब सुनना, इसमें कोई संदे नहीं है, आज की सुबह यहां हमारे बीच मेहमान लोग हैं, मैं चाहता हूँ कि आप उनके हाथों को मिलाएं, उन्हें आमंत्रत करें, उनके साथ घर जाएं, और जो भी है, और हर एक का स्वागत करें, मैं चाहता हूँ कि हर कोई निसंदे ऐसा करें, और याद रखें कि सबह आज रात साथ बजे आरम होगी, और साथ तीस को मैं पत्मुस के दर्शन पर बोलूँगा, कल रात प्रभु ने चाहा तो मैं पहले कलीसिया की युग एफिसिस पर बोलूँगा, अब हम गीत गाने जा रहे हैं, एशू के नाम को अपने साथ लें, हमारे भवन का छोटा सा समाप्त करने का गीत है, और अब हर एक जन गाए तो ठीक है, एशू के नाम को अपने साथ लें, दुख और शोक की संतान, यह आपको आनन्द और सुकुन देगा, हर कहीं तुम जाते हो इसे ले जाएं, बहु मुल्य नाम ओ कितना मधूर, घर्टी की आशा और स्वर का आनन, बहु मुल्य नाम ओ कितना मधूर, बहु मुल्य नाम ओ कितना मधूर, इसे ले जाएं, अब इससे पहले कि हम अगले पत को गाएं, मैं चाहता हूँ मैथोडिस, बेप्टिस, पेंटिकॉस्टल, कैथोलिक, नाजरीन, पिल्ग्रिम, होलिनेस, वे सभी बस यहां माँ जाकर किसी के साथ हाथ को मिलाएं, जो आपके सामने हैं, आपके पास, आपके पीछे, कहें, मसी यातरी, मित्र, मैं आज सुबह आपको यहां पाकर खुश हूँ, परमिशर की उन बातों के इर्दगिर्द, आपके साथ संगती करके खुश हूँ, मैं जानता हूँ, कि हमारे पास बहुत अच्छा समय था, आज रात आपको फिर से यहां देखने की आशा है, ऐसा ही कुछ, जब आप लोगों के साथ हाथ मिलाते हैं, आपके सामने, आपके पीछे, आपके आस-पास, एशु नाम पर जुखते हुए, आज रात को मिलते हैं, भाई नैविल, आज रात को मिलेंगे, पैरो पर स्वरक बे राजाओं का राजा, हम उसे ताज पेनाएंगे, जब हमारी यात्रा पूरी हो जाती है, ओ बहुमुल्य नाम, ओ कितना मधुर, घर्ती के आशा, और स्वरक का अनल, बहुमुल्य नाम, ओ कितना मधुर, धर्ती की आशा, और स्वरक का अनल, जब तक हम मिलते नहीं, जब तक हम मिलते नहीं, जब तक हम मिलते नहीं, एशू के चरणों में, जब तक हम मिलते नहीं परमेशर आपके साथ रहे जब अब हम अपनी सिर को जुकाते हैं जब तक हम मिलते नहीं जब तक हम मिलते नहीं जब तक हम मिलते नहीं तिल वी मीड़ाश जीज़ाश